नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel my career पे। आज एक बार फिर से मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं सुपर फोर्टी क्लास, जो आपकी स्पेशल रहेगी STENOGRAPHER के लिए, जो हमारे चैनल पर पहली क्लास होगी REASONING की। इससे पहले हमने आपको SSC, CHSL, CGL और अदर एग्जाम के लिए कराई थी। तो आज ये STENOGRAPHER की आपकी पहली क्लास रहेगी जिसमें आपको 40 क्वेश्चन दिए जाएंगे। तो आप सभी जल्दी से एक बार लाइव आओ, उसी के साथ आज का ये सेशन स्टार्ट करेंगे। तो देखिए ये पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, बताइए जल्दी से इसका आंसर क्या होगा आपके अकॉर्डिंग। ये क्लास स्पेशल रहेगी आपकी STENOGRAPHER के लिए। तो बताइए जल्दी से पहला क्वेश्चन आपके अकॉर्डिंग क्या आंसर हो जाएगा। Question number first coding decoding का ये क्वेश्चन है, तो बताइए। तो देखिए इसने कहा है, आपको दिया गया है कोड, पहले एंड्रोमीडा का कोड ये दिया गया है, इसका कोड ये दिया गया है, तो आपसे लास्ट एक तीसरे वाले का कोड आपसे पूछ लिया गया है। तो सबसे पहले तो आपको यही पता होना चाहिए कि जो ये ऊपर दो कोड दिए गए हैं इन कोड में क्या रिलेशन है, सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए। उसके बाद आपसे चाहे फिर कितने भी कोड यहाँ से पूछ लिए जाए, आप सभी के आंसर निकाल लोगे। तो देखिए सबसे पहले जैसे ही मैं एक बार इसको लिख लेता हूं, इसका कोड दिया गया है, पहला तो ये कोड दिया गया है आपको, एक और कोड दिया गया है। तो देखिए अगर आपने ये कोड ही जान लिया, एक मिनट ये थोड़ा सा मैं इसको इधर लिख दे रहा हूं, आपको स्टार्टिंग के लेटर नहीं दिखाई दे रहे होंगे। ये दिया गया है आपको और इसका कोड दिया गया है ये वाला। अब आपको क्लियर दिखाई दे रहा होगा। तो देखिए सबसे पहले तो हमें कोड जानना होगा इन दोनों के बीच में। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे क्या है, ए दिखाई दिया आपको, इधर भी क्या है, ए दिखाई दिया। तो इसका मतलब क्या है कि ये लेटर आपके सेम है। ये लेटर कैसे है, इसे दोनों लेटर आपके सेम है। लास्ट में आपको यहाँ पे भी ए दिखाई दिया और यहाँ पे भी ए, इसका मतलब ये भी क्या है, ये भी आपके सेम है। तो यहाँ से देखिए पहला और लास्ट वाला दोनों लेटर कैसे है, सेम। बाकी लेटर की अगर मैं बात करूं दूसरे वाले की तो यहाँ पे देखिए एन, एन का नंबर क्या होगा 14, ओ, ओ का नंबर क्या होगा 15। तो यहाँ से क्या हुआ, प्लस वन हुआ। उसके बाद देखिए आपने देखा कि D four E five R उन्नीस आर अट्ठारह एस उन्नीस, तो इसका मतलब पहले और लास्ट वाले को छोड़ के बाकी सभी लेटर्स में क्या हो रहा है, प्लस वन की कंडीशन यहाँ पे अप्लाई है। तो यहाँ से क्या है, इन सभी में प्लस वन की कंडीशन अप्लाई है। क्या बात समझ पाए? अब आप आराम से ये कोड निकाल सकते हो। अब अगर हम इसकी बात करें तो देखिए यहाँ पे भी क्या है, पहला लेटर एस है, तो एस से यहाँ पे भी क्या दिया गया है आपको, एस दिया गया है, तो इसका मतलब ये भी सेम है। लास्ट वाले में क्या दिया गया, ओ, और इधर भी आपको ओ दिया गया है। तो यहाँ पे भी सेम कंसेप्ट है कि पहला और लास्ट वाला दोनों लेटर क्या है, सेम है। बाकी देखिएगा आप सभी लेटर यहाँ पे क्या है, ओ, ओ से नेक्स्ट पी, एम से नेक्स्ट एन, तो यहाँ पे क्या है, प्लस वन है। तो ऐसे यहाँ से भी कोड क्या बन जाएगा आपका कि टी, टी भी क्या रहेगा आपका, सेम रहेगा, और लास्ट वाला ई भी सेम रहेगा। तो बाकी के जो ये पांच लेटर बचे आपके, इनमें क्या होगा, प्लस वन की कंडीशन होगी। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, ए से क्या आ जाएगा आपका बी, डी से ई, पी से क्यू, ओ से पी और एल से एम आ जाएगा। तो यहाँ से आपका कौन सा आंसर सही होगा, ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा। क्या आप बात समझ पाए? देखिए यहाँ से कंसेप्ट क्या था, ये आपको दिया जा सकता है पेपर में कि पहला और लास्ट वाला लेटर दोनों क्या है आपको सेम दे दिए गए, उसमें कुछ भी ऐड नहीं किया गया है। बाकी के जो बीच वाले लेटर बचे इसमें प्लस वन ऐड किया गया है। तो ऐसे ही हमने यहां से भी इसका आंसर क्या निकाल लिया, ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर रहेगा। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने जल्दी से बताइएगा नेक्स्ट क्वेश्चन का भी आंसर क्या होगा। ये सभी क्वेश्चन ऐसे एग्जाम जैसे इसी के आधार पे आपको एग्जाम में क्वेश्चन दिए जाते हैं, ये सेम क्वेश्चन भी आपको एग्जाम में मिल सकते हैं। तो नेक्स्ट देखिए ये डायरेक्शन से क्वेश्चन आया आपका, तो बताइए जल्दी से आप कैसे करोगे। मैंने आपको बताया है कि डायरेक्शन से अगर आपको कोई भी नॉर्मल क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो उसमें कभी भी आपको डायग्राम नहीं बनाना। कैसे, जैसे इसने कहा आकाश अपने हॉस्टल से निकलकर पश्चिम की ओर 6 किलोमीटर की दूरी तय करता है। तो देखिए हमें पता है कि हमें जो मेन डायरेक्शन है वो चार डायरेक्शन होती है, कौन सी, नॉर्थ, ईस्ट, साउथ, वेस्ट। तो इसको मैंने एज इट इज ऐसे ही लिखा एन ई एस डब्ल्यू, ठीक है। फिर अब देखिएगा उसने कहा आकाश अपने हॉस्टल से निकलकर पश्चिम की ओर 6 किलोमीटर की दूरी तय करता है।
तो अब देखिए वो किस दिशा में चला, पश्चिम की ओर, यानी कि वेस्ट साइड, वेस्ट चला वो कितना, 6 किलोमीटर। बात समझ पाए। फिर उसने क्या कहा, फिर वह 2 किलोमीटर उत्तर दिशा की ओर चलता है। तो यहां से देखिएगा, अगर मैं मान लो यहां पे हूं, वेस्ट में यहां से चला, वेस्ट में पहुंचा और मुझे जाना है उत्तर दिशा की ओर, तो मैं यहां से राइट मूव करूंगा। बात समझ पाए। तो यहां से देखिएगा, अगर मैं दोबारा से फिर से चलता हूं तो फिर से क्या होगा, ये रिपीट होंगी। तो इसके राइट साइड में कौन सी डायरेक्शन है आपकी, नॉर्थ। तो नॉर्थ में कितना चला वो, 2 किलोमीटर चलता है। तो इसका मतलब देखिए आपको अलग ऐसे लिखने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये बस मैंने आपको समझाया है। आपको पता है कि मैंने कहा कि मैं पश्चिम की ओर जा रहा हूं और पश्चिम से अगर मैं बाईं ओर मुड़ा तो कौन सी दिशा होगी, साउथ होगी, दक्षिण दिशा होगी। और यहां से अगर मैं दाईं ओर मुड़ता हूं तो कौन सी दिशा आई, नॉर्थ आई। तो इसका मतलब मैं, मुझे यह अलग से लिखने की आवश्यकता नहीं होगी, मैं लिख सकता हूं कि पश्चिम से बाएं दाईं ओर मुड़ने के बाद फिर कहां पे चला वो, 2 किलोमीटर उत्तर दिशा में चला। बात समझ पाए आप सभी। फिर वह 6 किलोमीटर पूर्व की ओर चलता है। तो यहां से देखिएगा फिर से क्या हुआ, 6 किलोमीटर पूर्व की ओर चला, तो यहां पे चला। आकाश के प्रारंभिक बिंदु से प्रारंभिक बिंदु के अंतिम संदर्भ में उसका अंतिम स्थिति क्या है। तो अब देखिए इसका आंसर कैसे करेंगे। आपको पता है कि नॉर्थ के अपोजिट क्या है, साउथ है, और वेस्ट के अपोजिट ईस्ट है। तो ये दोनों आपस में एक दूसरे के अपोजिट, ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट। अब मैंने आपसे कहा कि मैं पहले तो मान लो 6 किलोमीटर ईस्ट में चला, पूर्व दिशा की ओर चला, और फिर 6 किलोमीटर पश्चिम दिशा की ओर चला, तो दोनों क्या है, कैंसिल हो जाएंगे। तो कैंसिल होंगे तो बचा क्या, नॉर्थ 2 किलोमीटर बचा आपका। तो आंसर क्या आ जाएगा कि उत्तर 2 किलोमीटर उत्तर की ओर। तो यहां से डायरेक्ट आंसर होगा 2 किलोमीटर उत्तर की ओर, कि वह अपने प्रारंभिक बिंदु से किस दिशा में है और कितने, कितनी दूरी पर है। तो आप आंसर क्या करोगे, 2 किलोमीटर उत्तर दिशा में है। तो देखिए आपको क्वेश्चन अगर आप ऐसे करोगे एन ई एस डब्ल्यू से, तो आपको इन क्वेश्चनों में यहाँ पे डायग्राम बनाने की आवश्यकता नहीं है कि पहले यहाँ से कोई पॉइंट यहाँ से चला कि पश्चिम की ओर 6 किलोमीटर चला, उसके बाद 2 किलोमीटर उत्तर की ओर चला और फिर से 6 किलोमीटर पूर्व की ओर चला। अब देखिए कंसेप्ट क्या रहेगा आपका, यहाँ पे भी सेम रहेगा। तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे। तो डायरेक्शन कहाँ से कहाँ तक की पूछी गई आपसे, यहाँ से ये उसका स्टार्टिंग पॉइंट था, ये एंड, एंडिंग पॉइंट था, लास्ट पॉइंट था। तो ये कितना आ जाएगा आपका 2 किलोमीटर, और कौन सी दिशा, उत्तर दिशा। तो इससे भी सेम आया कंसेप्ट, आपका आंसर सही है। क्या आप बात समझ पाए? तो आपको ये बनाने की आवश्यकता नहीं है। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने।
अब देखिए इस क्वेश्चन में थोड़ा सा क्या है कि नंबर आगे पीछे हो गए हैं। मैं इसको एक बार अपने तरीके से जो भी क्वेश्चन ये सही है, क्वेश्चन की सही लैंग्वेज है वो, वो मैं आपको लिख देता हूं। तो देखिए क्वेश्चन आपको दिया गया था 64, 125, 216 और जो ये आपको दिया गया था ये यहाँ पे है। इसके बाद ये यहाँ आपसे पूछा गया कि बताइए यहाँ पर क्या होगा, और यहाँ पे 1728 है। इसके बाद यहाँ पे 343, 512 और यहाँ पे 729। ये क्वेश्चन है आपके सामने। अब देखिए इसमें क्या था कि ये तीनों दिए गए थे, लेकिन ये यहाँ पे आना चाहिए था यहाँ पे 64 के नीचे, लेकिन ये आगे निकल गया। तो इससे क्वेश्चन में आपको थोड़ा सा डाउट रहेगा। तो जो क्वेश्चन की सही लैंग्वेज है वो ये है। इस टाइप से आपको ये भी हो सकता था कि इस टाइप से भी कुछ बना हुआ हो, ठीक है, इस टाइप से भी ये क्वेश्चन आपको दिया जा सकता था। मान लो ये क्वेश्चन है आपके सामने, तो आप बताओ आपके अकॉर्डिंग चार ऑप्शन आपको दिए गए, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा यहाँ पे सही होगा, क्या इसमें लॉजिक यूज हुआ है। सबसे पहले तो आपको वही बात जाननी है कि इस क्वेश्चन में लॉजिक क्या यूज होंगे। तो अब देखिए जैसे ही आपने देखा ये सभी नंबर, तो आपने जैसे ही 64 देखा, आपने सोचा कि ये तो किसी ना किसी का क्या है, क्यूब है। तो 64 किसका क्यूब है, आपने कहा जी ये तो 4 का क्यूब है, तो मैं इसको लिख सकता हूं 4 का क्यूब। फिर आपने पाँच, एक सौ पच्चीस को देखा, आपने कहा जी ये तो 5 का क्यूब है। आपने देखा 216, ये किसका, ये 6 का क्यूब है। अब इसके बाद देखिए ये 343 किसका क्यूब है, आपने कहा जी ये 7 का क्यूब है। 512 8 का क्यूब है, 729 ये 9 का क्यूब है। अब अगर मैं 1000 की बात करूं तो ये किसका क्यूब होगा, तो आप इसको लिख सकते हो कि, मैं इसको थोड़ा सा छोटा करके लिख दे रहा हूं, आप इसको लिख सकते हो कि ये जो है ये 10 का क्यूब है। तो इसका मतलब ये क्या है, ये सभी नंबर किसी ना किसी के क्यूब है। तो इसका मतलब जैसे ये भी था यहाँ पे 1728, तो ये किसका क्यूब था, ये 12 का क्यूब था। इसको क्या लिख सकते हो आप, 12 का क्यूब लिख सकते हो। अब देखिए यहाँ पे क्या है, ये 4 का क्यूब है, ये 7 का, तो 4 और 3 7 और 7 और 3 10, 5 और 3 8, 8 और 3 11, 6 और 3 9, 9 और 3 12। तो इसका मतलब यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आएगा आपका 11 का क्यूब। तो 11 का क्यूब क्या होगा, 11 का क्यूब होगा आपका 1331, और यही आपका आंसर हो जाएगा जो कि आपको मिलेगा ऑप्शन नंबर बी में। क्या आप बात समझ पाए? जैसे ही आपने इन सभी को देखा कि जो ये आपको नंबर दिए गए थे, ये कैसे नंबर आपको दिए गए थे, ये किसी ना किसी के क्यूब थे, ये सभी नंबर किसी ना किसी के क्यूब थे। तो पहली तो बात ये थी कि यहाँ पे 4 दिया, नीचे 7, 4 और 3 7, 7 और 3 10, बीच में 10 दिया गया।
दूसरा क्या था कंसेप्ट, देखिए चार पाँच छः सात आठ नौ और ये क्या था दस और यहाँ पे बारह दिया गया, तो बीच में बचा कौन, बीच में बचा जी ग्यारह, और ग्यारह का क्यूब क्या होगा, ग्यारह का क्यूब होगा तेरह सौ इकतीस। क्या आप बात समझ पाए? तो इसी के आधार पे आपका ऑप्शन नंबर बी सही हुआ। ये थी क्वेश्चन की सही लैंग्वेज, आप इस लैंग्वेज में क्वेश्चन को लिख सकते हो। ये थोड़ा सा क्या है कि ये इसके नंबर आगे पीछे हो चुके थे, ठीक है, बात समझ पाए आप सभी। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसने कहा केबीसी स्कूल की दसवीं कक्षा की कुल संख्या 550 है, कुल संख्या 550 छात्र है। यदि 80 छात्र क्रिकेट खेलते हो, 80 छात्र क्रिकेट खेलते हो, 122 छात्र वॉलीबॉल और 22 छात्र दोनों खेल खेलते हो, तो पता लगाइए कि कितने छात्र न तो क्रिकेट और न ही वॉलीबॉल खेलते। तो अब देखिए इसको कैसे करेंगे। सबसे पहले इसका डायग्राम, तो देखिए ये क्या है, ये मैंने मान लिया कि जो इस सर्कल में आएंगे वो सभी क्या है, क्रिकेट खेलने वाले हैं। दूसरा मैंने एक और ये डायग्राम बनाया कि ये सभी वो है जो वॉलीबॉल खेलेंगे। अब देखिए ये जो स्पेस आया, ये देखिए ये क्रिकेट वाले में भी आया और ये वॉलीबॉल वाले में भी आया, तो इसका मतलब ये कौन है, ये बोथ, यानी कि दोनों खेलने वाले होंगे। जो ये ऐसे व्यक्ति होंगे जो क्रिकेट भी खेलेंगे और वॉलीबॉल भी खेलेंगे। अब देखिए उसने क्या कहा, उसने कहा यदि 80 छात्र क्रिकेट खेलते हैं और 122 छात्र वॉलीबॉल खेलते हैं और 22 छात्र दोनों खेल खेलते हैं, तो सबसे पहले आप देखिएगा यहां से दोनों खेल खेलने वाले कितने, 22, तो आपने रखा 22 ऐसे व्यक्ति, ऐसे छात्र है जो दोनों खेल खेलेंगे। बात समझ पाए। अब इसके बाद देखिए फिर उसने क्या कहा, यदि 122 छात्र वॉलीबॉल खेलते हैं। अब देखिए यहाँ पे ये जो पूरे आए कंप्लीट, ये क्या है, वॉलीबॉल खेलने वाले यहाँ तक, इसका मतलब 22 तो ये आए, टोटल कितने थे 122, तो इधर कितने बचे होंगे 100, यानी कि 100 बचे हुए होंगे। अगर मैं बात करूं कि वॉलीबॉल कितने खेलते हैं तो आप कह सकते हो कि 100 ये रहे, 22 ये रहे, 122 यहाँ पे क्या है कि वॉलीबॉल खेलते हैं। लेकिन अगर मैं आपसे यहाँ पे पूछता हूं कि बताइए केवल वॉलीबॉल कितने खेलते हैं, केवल वॉलीबॉल, तो आप कहोगे जी ये 100 जो है ये केवल ऐसे व्यक्ति है जो केवल वॉलीबॉल खेलते हैं। बात समझ पाए। दूसरा उसने क्या बोला था, दूसरा उसने बोला था कि यदि 80 छात्र क्रिकेट खेलते हैं, तो अब देखिए क्रिकेट टोटल उसने बोला 80 छात्र क्रिकेट खेलते हैं, 80 में से 22 ऐसे आए जो क्रिकेट के साथ साथ क्या खेलते हैं, वॉलीबॉल भी खेलते हैं। तो यहां से आप माइनस करिएगा तो कितने आ जाएंगे, तो ये कितना आ जाएगा आपका? 58 आ जाएगा। तो जो ये 58 आया आपका, ये कौन है? ये 58 ऐसे व्यक्ति है जो केवल क्रिकेट खेलते हैं। ये 58 ऐसे व्यक्ति है जो केवल क्रिकेट खेलते हैं। अब आपसे पूछा क्या गया था? आपसे पूछा गया कि कितने छात्र ऐसे होंगे जो न तो क्रिकेट खेलते और न ही वॉलीबॉल खेलते। तो अब देखिए टोटल आपको दिए कितने गए थे? टोटल आपको बोला गया था कि 550 छात्र है। तो 550 में से आप माइनस करिएगा, देखिए 100 तो ये रहे, प्लस 22 ये रहे, प्लस 58 ये रहे, तो टोटल कितने आए? तो आपने 550 टोटल थे, उसमें से इसको माइनस किया तो ये आए आपके 180, तो इधर आपने माइनस किया तो कितने बचे? 370 आपका आंसर आया। 370 ये ऐसे व्यक्ति है जो न तो क्रिकेट खेलते और न ही वॉलीबॉल। यहां से भी आपका क्या है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। क्या आप बात समझ पाए? यहां से भी क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। 370 ऐसे व्यक्ति है, ऐसे छात्र है जो न तो क्रिकेट खेलते और न ही वॉलीबॉल खेलते। क्या आप बात समझ पाए? अब देखिए चलेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या दिया गया है? इसने कहा, कथन और निष्कर्ष आपको दिया गया कि सभी पेन नीले हैं। मैं इसको लिख लेता हूं एक बार, इसको भी हम करेंगे बिल्कुल बेसिक तरीके से, जिसमें आपको कोई भी डाउट नहीं होगा। अब देखिए इसने क्या कहा, आपको कथन दिया गया है कि सभी पेन नीले हैं। सभी पेन क्या है? नीले हैं। दूसरा आपको दिया गया सभी नीले बछड़े हैं। ठीक है, अब यहां से आपको निष्कर्ष भी दिए गए दो। पहला निष्कर्ष क्या है? कुछ पेन बछड़े हैं। कुछ पेन क्या है? बछड़े हैं। दूसरा क्या दिया गया? कोई पेन बछड़े नहीं है। कोई पेन बछड़े नहीं है। अब देखिएगा, आपको पता है कि ये पहली स्टेटमेंट आपको दी गई, ये दूसरी स्टेटमेंट, और ये पहला कंक्लूजन और ये दूसरा कंक्लूजन। ठीक है, तो आपको देखना है कि सबसे पहले ये कैसा दिया गया आपको, पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव। पहला निष्कर्ष भी कैसा दिया गया, पॉजिटिव, और दूसरा निष्कर्ष आपको नेगेटिव दिया गया। अब देखिए मैंने आपको बताया था कि आपके पास दोनों स्टेटमेंट कैसी है, पॉजिटिव, और आपसे पूछा क्या गया, आपसे पूछा गया है निष्कर्ष नेगेटिव, तो इसका मतलब पॉजिटिव से नेगेटिव आप नहीं निकाल सकते। तो दूसरा आपने देखते ही क्या किया कि ये गलत है। बात समझ पाए? अब देखिए बचा ये, ये कैसा है, ये पॉजिटिव है, और पॉजिटिव से मैंने आपको बताया था कि पॉजिटिव आप निकाल सकते हो। अब देखिए उसने कहा कुछ पेन बछड़े हैं। अब देखिए पेन ये रहा और बछड़े ये रहे, तो इसका मतलब क्या है कि ये जो आपका निष्कर्ष आया ये इन दोनों स्टेटमेंट से मिला के आया। तो इन दोनों स्टेटमेंट को हम कैसे मिलाएंगे? अब देखिएगा इन दोनों स्टेटमेंट को हम कैसे मिलाएंगे। तो मैंने आपको बताया था कि इसमें कम से कम क्या है, आपने सबसे पहले रखा कि 100 की वेटेज 100, उसमें सभी में कितनी वेटेज रखेंगे हम, 100 और 50। यहाँ पे भी कितनी रखेंगे, 100 और 50। अब देखिए मैंने आपको बताया था कि इसमें कम से कम एक कॉमन टर्म होनी चाहिए। आपने कहा जी कॉमन टर्म ये रही नीले, और कॉमन टर्म की वेटेज ऊपर 50 और नीचे 100, तो कम से कम कितनी होगी, 150, और होनी भी कितनी चाहिए थी, कम से कम 150 ही होनी चाहिए थी। तो इसका मतलब क्या है कि इन दोनों से हम ये निकाल सकते हैं। अब कुछ में क्या रखेंगे हम यहाँ पे वैल्यू 50 50, तो इसका मतलब क्या है, अब देखिएगा पेन की वैल्यू हमें चाहिए कितनी 50, और हमारे पास है कितनी 100, तो हम रख सकते हैं। दूसरा बछड़े की हमारे पास है कितनी 50, और हमें चाहिए भी कितनी 50, तो इसका मतलब ये क्या है आपका फर्स्ट वाला सही है कि कुछ पेन बछड़े है। क्या आप बात समझ पाए? बताइए अगर आपको यहां तक कोई भी डाउट रहा हो इन पांच क्वेश्चनों में अब तक, तो एक बार कमेंट करके जरूर बताइएगा अगर आपको यहां तक कोई भी डाउट रहा हो। चलते हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो यहां से आंसर क्या हो जाएगा आपका, यहां से आंसर हो जाएगा आपका केवल निष्कर्ष एक निकलता है। ऑप्शन बी यहां से आपका सही आंसर होगा, केवल निष्कर्ष एक निकलता है। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट एक और क्वेश्चन आया इसी टाइप का। उसने क्या कहा, कुछ खनिज रोप है। अब देखिए उसने कहा कुछ खनिज रोप है, कुछ बोल खनिज है। अब मैं इसको भी एक बार लिख लेता हूं जी। Good evening Nitin Bhati, good evening. बताइए अगर आपको यहां तक कोई भी डाउट रहा हो इन क्वेश्चनों में जो अब तक आपको पांच क्वेश्चन कराए हैं। अब देखिए इसने क्या कहा, कथन आपको दिया गया है कि कुछ खनिज रोप है। मैं इसको लिख लेता हूं एक बार। पहला, पहली स्टेटमेंट क्या दी कि कुछ खनिज रोप है। सेकंड में क्या दिया कि कुछ बोल खनिज है, कुछ बोल क्या है, खनिज है। अब देखिए ये आपको दो स्टेटमेंट दी गई थी और यहां से आपको दो कंक्लूजन दिए गए। पहले कंक्लूजन में क्या दिया गया कि कुछ रोप बोल है, क्या है, कुछ रोप बोल है।
दूसरा क्या दिया गया, दूसरे में आपको दिया गया सभी बोल खनिज है। अब इसको समझना, सभी बोल खनिज है। अब इससे आपको जो लास्ट में क्वेश्चन कराया वो भी क्लियर एक बार फिर से हो जाएगा और ये भी क्लियर होगा। अब देखिए आपको क्या देखना है कि सबसे पहले ये दोनों स्टेटमेंट कैसी है, ये दोनों स्टेटमेंट पॉजिटिव है और दोनों निष्कर्ष भी आपसे पॉजिटिव ही पूछे गए, तो इसका मतलब आप इसमें नेगेटिव तो नहीं पूछा गया, तो अब क्या है दोनों आपको चेक करने होंगे। तो देखिए कुछ के लिए हम क्या यूज करेंगे वैल्यू 50 50, यहां से समझना बात को। उसने फिर से क्या कहा, कुछ बोल खनिज है, तो यहां पे भी वैल्यू क्या रखेंगे हम 50 50, ठीक है। तो उसने देखिए कंक्लूजन भी आपसे पूछा है कुछ में, तो यहां पे भी वैल्यू क्या रहेगी आपकी 50 50 और सभी के लिए 100 50। अब देखिए उसने कहा कुछ रोप बोल है, अब रोप कहाँ है, रोप पहले वाली स्टेटमेंट में है और बोल दूसरे वाली स्टेटमेंट में है, तो इसका मतलब इन दोनों स्टेटमेंट को मिला के एक कंक्लूजन बनाया गया है। तो सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया था कि जब आपको इन दोनों से एक निष्कर्ष निकालना है तो आपको सबसे पहले क्या देखना है कि इसमें कम से कम एक कॉमन टर्म होनी चाहिए। आपने कहा जी कॉमन टर्म ये रही खनिज, इधर ये रही खनिज, कॉमन टर्म क्या है खनिज। फिर मैंने आपको कहा जी कॉमन टर्म की वेटेज कम से कम 150 होनी चाहिए, तो आपने कहा जी इधर भी 50 इधर भी 50, हमारे पास तो 100 है, 150 तो है नहीं। तो मैंने कहा जब 150 नहीं है तो आप इन दोनों से मिला के कोई भी निष्कर्ष नहीं निकाल सकते। तो ये क्या है, कुछ रोप बोल है, तो इसका मतलब ये क्या हो जाएगा आपका गलत हो जाएगा कि आप नहीं निकाल सकते। दूसरा आपको क्या पूछा गया कि सभी बोल खनिज है। अब देखिए बोल ये रहा, खनिज ये रहा, तो ये क्या है, ये डायरेक्ट निष्कर्ष है आपका, केवल एक ही स्टेटमेंट से जो आ जाएगा वो उसको क्या बोल देंगे हम, डायरेक्ट कंक्लूजन बोल देंगे। तो अब देखिए सभी के लिए बोल की वेटेज है कितनी, होनी कितनी चाहिए 100, लेकिन हमारे पास बोल की वेटेज है कितनी 50, तो ये भी नहीं हो सकता कि मेरे पास मान लो 50 रुपए है तो मैं 100 रुपए का सामान नहीं खरीद सकता, जबकि दुकान पर लिखा हुआ है कि उधार बंद है। क्या आप बात समझ पाए? तो ये सेम कंसेप्ट यहाँ पे यूज है कि बोल के लिए हमारे पास वैल्यू है कितनी 50 और हमें चाहिए कितनी 100, तो हम नहीं ला सकते। तो यहां से आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, न तो निष्कर्ष एक और न ही निष्कर्ष दो निकलता। तो यहां से आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, न तो निष्कर्ष एक और न ही निष्कर्ष दो निकलता। क्या आप बात समझ पाए? देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ब्लड रिलेशन से पूछा गया, इसी टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। तो अब देखिए इसको भी बड़े आसान तरीके से करेंगे हम, बिल्कुल आसान सा सॉल्यूशन होगा इसका।
देखिए उसने कहा P डॉट क्यू कि P Q की बहन है। मैंने आपको एक बात बताई थी कि जब भी इस टाइप का बोला जाए, जैसे उसने कहा P at the rate Q, P Q की माँ है, P divide Q, P Q की बेटी है, तो इसमें आपको कैसे करना है। फिर आपसे पूछा गया कि तो दी गई अभिव्यक्ति के लिए निम्न संबंध में से कौन सा सही होगा, A at the rate B dot C divide D. ठीक है, तो आपको बताना है कि कौन सा इसमें सही होगा। तो देखिए कैसे करेंगे इसको, एक नॉर्मल सा तरीका हमारा करने का होगा। जैसे ही आपको ये दिया गया A at the rate B C divide by D. अब देखिए यहां से उसने क्या बोला, उसने बोला है हमें कि जैसे उसने बोला कि P divide by Q, P divide by Q, तो इसका मतलब क्या है कि P Q की बेटी है। तो बेटी कौन है, Q की बेटी है, कौन, P। बात समझ पाए। अब देखिए लास्ट वाले से पहले वाले का रिलेशन वो हमें बता रहा है। तो जब भी इस टाइप के क्वेश्चनों में हो सकता है कभी आपको क्या दिया जाएगा कि लास्ट वाले से पहले वाले का रिलेशन आपको बोल दिया जाएगा, और कभी कुछ क्वेश्चनों में ऐसा होगा जो पहले वाले के अकॉर्डिंग दूसरे वाले का रिलेशन आपको बताया जाएगा। तो जब ऐसी सिचुएशन आए कि लास्ट वाले से पहले वाले में बोला गया तो आपको ये क्वेश्चन लास्ट से सोल्व करना है। अगर आपको कोई भी सिचुएशन आपके सामने आई कंडीशन कि पहले वाले का क्या है दूसरे वाले से बताया गया, तो फिर हम इसको स्टार्टिंग से सोल्व करेंगे। बात समझ पाए आप सभी। जैसे उसने कहा कि P डिवाइड बाई Q का मतलब है P Q की बेटी है, तो यहाँ पे देखिए P की जगह क्या रखा गया, C, और Q की जगह यहाँ पे D रखा गया। तो मैं इसको क्या लिखूंगा कि D की बेटी कौन है, C, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, बेटी आ जाएगा। बात समझ पाए। अब देखिए दूसरा क्या आया, B डॉट C, तो यहां से क्या है, B P डॉट Q का मतलब कि P Q की बहन है। तो अब बहन कौन है, C की बहन है B, तो आपने एरो लगाया और यहां पे क्या लिखा, बहन। बात समझ पाए। फिर उसने क्या कहा, A at the rate B, A at the rate B, तो A at the rate B का मतलब क्या बोला था कि P Q की मां है, तो P इसका यहां से क्या आ जाएगा कि A मां है किसकी, B की, तो ये क्या है, मां। तो आपने ये सभी रिलेशन लिखे इनके। अब आपसे पूछा क्या गया, आपसे पूछा गया है कि बताइए, चार ऑप्शन आपको दिए गए, इन चारों में से कौन सा सही होगा। ऑप्शन नंबर ए कि ए डी की पत्नी है, तो देखिए चेक करेंगे हम क्या ऑप्शन ए सही होगा। तो देखिए उसने क्या कहा, डी, ये कोई डी है तो डी की बेटी कौन है, सी, और ये सी की कौन है, बहन। तो अब देखिए डी की बेटी की बहन, ये क्या हो जाएगी, डी की बेटी हो जाएगी। बात समझ पाए, क्योंकि डी की बेटी सी और सी की बहन बी, तो इसका मतलब डी की बेटी बी। तो ये कौन है, बी की माँ। अब देखिए बी की माँ, तो इसका मतलब क्या है, ये क्या है, ये फीमेल है ए।
और ये कौन रहा होगा, ये मेल रहा होगा। बात समझ पाई? क्यों? क्योंकि उसने बोला कि इसकी बेटी की बहन, तो ये इसकी बेटी और ये इसकी बेटी की माँ, तो ये क्या हो जाएंगे, दोनों पति पत्नी हो जाएंगे। तो ए और डी क्या होंगे, पति पत्नी, जिसमें ए महिला होगी और डी पुरुष होंगे। तो यहां से क्या आंसर आ जाएगा, ए डी की पत्नी है। तो देखिए ए क्या है, डी की पत्नी है, तो यहां से ऑप्शन ए ही आपका सही हो गया। क्या बात समझ पाए? तो इस टाइप के कोई भी क्वेश्चन आपको बोल दिया जाए, हो सकता था मान लो यहाँ पे कुछ और सिचुएशन यहाँ तक दे दी जाए आपको, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, केवल इसी तरीके से आपको ये क्वेश्चन करना है जो कि आपके लिए बड़ा आसान हो जाएगा। क्या आप बात समझ पाए यहाँ तक? बताइए अगर यहाँ तक आपको कोई भी डाउट रहा हो इस क्वेश्चन तक। चलेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तो यहां से आपका आंसर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट में इसने कहा प्रश्न चिन्ह को सही विकल्प के साथ बदलिए। जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर बताइए आप सभी। जो आपको क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने दिखाई दे रहा है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा क्या होगा। उसने कहा 81 रेशो 9 डबल रेशो 981 और यहाँ पे आपसे पूछा गया कि बताइए यहाँ क्या होगा। तो जल्दी से बताइएगा, आपके, आपको चार ऑप्शन भी दिए गए हैं, इन चार ऑप्शन में से क्या यहाँ पे यूज होगा, क्या आएगा। तो उसको करने के लिए सबसे पहले तो आपको जानना होगा कि इन दोनों में रिलेशन क्या है। तो जैसे ही आपने देखा आप बोल दोगे कि ये क्या है, ये 9 का स्क्वायर है, ये क्या है, 9 का स्क्वायर है। लेकिन अब आपने देखा कि 981 ये तो किसी का स्क्वायर है ही नहीं। जब ये किसी का स्क्वायर नहीं है तो यहाँ पे ये इसका स्क्वायर मान लिया हमने कि है, लेकिन इधर ये कोई भी ऐसा नंबर नहीं है जिसका ये स्क्वायर हो। तो स्क्वायर वाली कंडीशन क्या हो जाएगी, यहाँ पे फेल हो जाएगी, आपकी गलत हो जाएगी। तो यहाँ पे कंडीशन क्या होगी कि ये इसका 9 गुना है। मैंने कहा जी 9 का 9 गुना कितना, 81। बात समझ पाए? ये 9 का क्या है, 9 गुना है। तो ऐसे ही अब क्या हो जाएगा कि जो ये है 981, ये भी किसी नंबर का, किसी ना किसी नंबर का क्या होगा, 9 गुना होगा। बात समझ पाए? तो अब देखिएगा चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, इन चारों में से किसका 9 गुना होगा। तो जैसे ही आपने देखा, या तो आप ऐसे कर लो कि 198 जो है यहाँ पे मान लो ए, ए का 9 गुना है, तो आपको ए की वैल्यू निकालनी है। तो ए की वैल्यू जब आप निकाल लोगे तो ये क्या हो जाएगा, 981 डिवाइड बाई 9, तो 9 से 109, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ए की वैल्यू 109 आ जाएगी, जो कि आपको ऑप्शन नंबर सी में दिखाई देगी। क्या आप बात समझ पाए?
कुछ क्वेश्चनों में आपको ये भी दिया जा सकता था। कुछ छात्र क्या करते यहाँ पे कि ये तो नौ का स्क्वायर है और यहाँ पे भी कुछ इसी टाइप की कंडीशन में अपना टाइम वेस्ट करते। क्या आप बात समझ पाए? तो आपको वो भी नहीं करना है। है ये इसका नौ गुना ही, तो यहाँ पे जब स्क्वायर वाली कंडीशन इधर नहीं बनी तो ये इसका कितना नौ गुना हुआ और ये इसका नौ गुना हो जाएगा वन जीरो नाइन का। क्या आप बात समझ पाए? चलते हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया, उसने कहा नीचे दिए गए संबंधों के आधार पे ए डी से किस तरह से संबंधित है। ए डी से किस तरह से संबंधित है। तो देखिए नीचे आपको चार दिए गए हैं। उसने कहा ए बी का भाई है। तो देखिए बड़ा आसान सा क्वेश्चन होगा ये, कैसे करेंगे? ए बी का भाई है तो सबसे पहले कौन लिया हमने? बी। बी का भाई कौन है? ए। तो यहां पे आया ए। बात समझ पाए? फिर उसने क्या कहा, सी ए का पिता है। तो देखिए जब पिता की बात हुई तो पिता उससे पहले वाली पीढ़ी में होगा तो उससे ऊपर आ जाएगा, और सी क्या है? ए का पिता है। फिर उसने क्या कहा, डी ई का भाई है। अब देखिए डी ई का भाई है, जो डी है वो किसका भाई है? ई का भाई है। अब देखिए डी और ई का इन तीनों के साथ कोई भी रिलेशन अभी तक नहीं आया। तो देखिए नेक्स्ट लाइन आपने क्या करा, डी ई का भाई है, इसको एक तरफ लिख लिया और ये तीनों एक तरफ। अब लास्ट चौथी लाइन का मैं क्या बोल दिया कि ई बी की, ई बी की बेटी है। तो बी की बेटी कौन है? ई। तो अब देखिए आप जब बेटी की बात हुई तो उससे बाद वाली पीढ़ी की होगी, तो बाद वाली पीढ़ी हम कहाँ लेंगे? नीचे लेंगे। तो बी की बेटी कौन है? ई। और हमें पता है कि ई का भाई कौन है? डी। तो ये क्या बन जाएगा? ये आपका डायग्राम बन जाएगा इस टाइप से। क्या बात समझ पाई? अब आपसे पूछा क्या गया था? आपसे पूछा गया था कि ए डी से किस तरह से संबंधित है, ए डी से। अब देखिए ए के बारे में पूछा गया, किसके अकॉर्डिंग पूछा गया? डी के अकॉर्डिंग, कि डी का ए क्या लगा। तो अब देखिए ये क्या है, ये डी, डी की ये बहन और बहन की ये माँ, बात समझ पाई, और माँ का ये क्या है? भाई। तो यहां से आंसर क्या हो जाएगा? आपको ऑप्शन ए में मिलेगा चाचा या मामा। तो यहां से आंसर क्या हो जाएगा? चाचा या मामा आपका आंसर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे बी क्या है, मेल भी हो सकती है और बी फीमेल भी हो सकती है। क्या आप बात समझ पाए? क्योंकि उसने बोला ई बी की बेटी है, तो इसीलिए यहां से आपका ऑप्शन ए हो जाएगा चाचा या मामा। अगर आप इसको मेल मानते हो, पुरुष मानोगे तो ये क्या हो जाएगा? चाचा। अगर आप इसको महिला मानोगे तो ये क्या हो जाएगा? इसका मामा हो जाएगा। क्या आप बात समझ पाए? तो आप इस टाइप से अगर रखोगे तो इससे अब आपसे कोई भी क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि बताइए ई का और सी का क्या रिलेशन है, तो कुछ क्वेश्चन, कुछ ऑप्शन आपको ऐसे मिलेंगे जो आपको यहां से देखते ही पता लग जाएंगे। क्योंकि अगर मान लो ई से, ई से नीचे वाली पीढ़ी की बात हुई तो आप वे तो हो नहीं सकते, क्योंकि इससे नीचे की तो बात है नहीं। बात कहाँ है? इससे दो पीढ़ी ऊपर की, एक पीढ़ी ये और एक पीढ़ी ये। तो इसका मतलब जब आपने अगर इस टाइप से डायग्राम सीख लिया तो आपके लिए ये क्वेश्चन बड़े ही आसान हो जाएंगे। क्या आप बात समझ पाए? चलते हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसने कहा एक महिला की तस्वीर की ओर संकेत करते हुए एक आदमी कहता है, एक महिला की तस्वीर की ओर संकेत करते हुए एक महिला, एक आदमी कहता है। अब देखिए ये कौन है, ये एक मैन है और ये एक वुमेन है जिसकी फोटो है, ठीक है। तो एक आदमी कहता है कि उसके पिता के इकलौते बेटे मेरे पिता है। अब देखिए उसके पिता के, किसके, इस महिला के पिता के, तो महिला के पिता की बात हुई तो ऊपर वाले पीढ़ी में होगा। तो इसने कहा उसके पिता के, किसने ये बात पुरुष ने बोली है कि इसके पिता के इकलौते बेटे, तो पिता का इकलौता बेटा, तो ये क्या है, ये बेटी है, तो इसका एक इकलौता बेटा यानी कि इसका भाई होगा। बात समझ पाए आप सभी, इसका क्या होगा, भाई होगा। और उसने बोला मेरे पिता है, तो इसका मतलब जो ये मैन है ये कहाँ आएगा, ये नीचे आएगा, और इसके पिता कौन है, ये वाले। बात समझ पाए? तो अब आपसे पूछा क्या गया, आपसे पूछा गया कि आदमी उस महिला से संबंधित है कैसे। चार ऑप्शन आपको दिए गए, तो जल्दी से बताइएगा ये आदमी इस महिला से कैसे संबंधित है। अब देखिए ये महिला और ये महिला का भाई और ये भाई का लड़का, ठीक है। तो यहां से आंसर क्या आ जाएगा, ये क्या हो जाएगा, इसका भतीजा। क्या हो जाएगा यहां से, ये इसका भतीजा हो जाएगा। तो यहां से आंसर ए आपका, आपका सही होगा, भतीजा। क्या आप बात समझ पाए? अब देखिए यहां से आप ऑप्शन से भी कर सकते थे, जैसे उसने पूछा है आपसे डब्लू यानी कि इस महिला और इस मैन के बारे में, तो जो ये मैन होगा ये इससे नीचे वाली पीढ़ी में आया, तो जैसे ही इसने मान लो ये ऑप्शन आपने अभी छोड़ दिया, आपने देखा बी ऑप्शन भाई, तो देखिए भाई कहाँ, अगर भाई होता तो ये इसके बराबर में आता, बगल में आता, तो भाई तो नहीं होगा। बेटा, अब इसके बेटे की जिक्र, इसके बेटे का जिक्र ही नहीं हुआ, इसके भाई के बेटे का, जो कि उसने ऑप्शन ए दिया गया है। मान लो यहाँ पे नीचे ऑप्शन सभी ऐसे दिए जाते जो ऊपर वाली पीढ़ी के लिए होते, तो आप यहाँ से क्या करते, उन ऑप्शनों के अकॉर्डिंग भी आंसर चूज कर सकते थे। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया आपसे, जी बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर। बड़ा आसान सा क्वेश्चन है ये भी, यहाँ पे आपको बताना है कि क्या आएगा। और नेक्स्ट आपको दिया गया है 5001, तो ये आपको दिया गया है, तो बताइए इसमें क्या रिलेशन यूज हुआ है। अब आपको सबसे पहले तो इन दोनों का रिलेशन जानना होगा कि यहाँ पे इन दोनों के बीच में क्या रिलेशन है। जो रिलेशन यहाँ पे होगा वो सेम यहाँ होगा, ठीक है। तो आपने देखा यहाँ पे क्या है 5000 और यहाँ पे क्या है 4001। तो इसका मतलब अगर आप इन दोनों का डिफरेंस लोगे तो इन दोनों का डिफरेंस कितना आ जाएगा, ट्रिपल नाइन आ जाएगा। क्या आप बात समझ पाए?
तो इन दोनों का डिफरेंस क्या आ जाएगा, ट्रिपल नाइन आ जाएगा। यानी कि मैं कह सकता हूं कि 5000 में से अगर मैं 999 को माइनस करता हूं तो यहाँ पे क्या बचेगा, 4001 बचेगा। बात समझ पाए? तो सेम कंसेप्ट यहाँ पे भी यूज होगा कि इन दोनों का डिफरेंस भी क्या हो जाएगा, ट्रिपल नाइन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे बताना है क्या होगा, तो आपको इन दोनों को ऐड करना होगा। जैसे ही आप इन दोनों को ऐड करोगे तो आपको आंसर क्या मिलेगा, ऑप्शन नंबर बी 6000। क्या आप बात समझ पाए? ऑप्शन नंबर क्या होगा यहाँ पे, ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, बात समझ पाए? तो इस टाइप के क्वेश्चन भी आपसे देखिए, देखने में था कितना बड़ा आसान सा क्वेश्चन और सॉल्यूशन भी क्या था, बड़ा आसान सा था। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट इसने कहा six ratio twenty four ratio twenty five. तो देखिए अब बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, six twenty four twenty five two twenty five, next है टू टू सिक्स। तो नेक्स्ट आपसे पूछा गया कि बताइए यहाँ पे क्या आएगा, तो जल्दी से बताइएगा यहाँ पे क्या होगा। ये क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने आपको दिखाई दे रहा है। तो जल्दी से चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, इसमें देखिए क्या पैटर्न यूज हुआ है। सबसे पहले तो आपको पैटर्न ही जानना होगा। जैसे ही आपने पैटर्न जाना तो आपका क्वेश्चन बड़ा आसान हो जाएगा। कैसे? जैसे ही आपने देखा कि ये इसका क्या है, ये इसका चार गुना है। अगर मैं छह का चार गुना करता हूं तो क्या आ जाएगा, ट्वेंटी फोर आ जाएगा। फिर आपने देखा ये इसका कितने गुना है, ये इसका नौ गुना है। तो अब यहाँ पे चार गुना नौ गुना, तो यहाँ पे मैं कितने गुना करूं कि मेरा आंसर सही आए। तो अब देखिएगा ये इसका कितने गुना, चार गुना, तो चार को मैं क्या लिख सकता हूं, दो का स्क्वायर। बात समझ पाए? नेक्स्ट कितने गुना है, नौ गुना, नौ को मैं क्या लिख सकता हूं, तीन का स्क्वायर। अब देखिए पहले दो का स्क्वायर फिर तीन का स्क्वायर, तो नेक्स्ट किसका स्क्वायर होगा, चार का स्क्वायर। आपने कहा जी चार का स्क्वायर सोलह, और जैसे ही आप इन दोनों की मल्टीप्लाई करोगे, अब देखिए लास्ट में यहाँ पे क्या है, लास्ट में यूनिट डिजिट क्या है, सिक्स, और यहाँ पे भी क्या है, सिक्स। और जब आप सिक्स इंटू सिक्स करोगे तो आपको आंसर भी क्या मिलेगा, सिक्स। यानी कि इन दोनों की मल्टीप्लाई करने पर आपको यूनिट डिजिट पर छह मिलेगा, और वो छह केवल आपको एक ही ऑप्शन में दिखाई देगा, कौन सा, ऑप्शन नंबर सी। और यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। क्या आप बात समझ पाए? चाहे तो आप इन दोनों की मल्टीप्लाई करके देख सकते हो, आंसर आपका सेम आएगा। तो इस टाइप के क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा सकते हैं। हो सकता था आपको यहाँ पे भी दे दिया जाता और नेक्स्ट एक और स्टेप आगे आपसे पूछ लिया जाता, तो आप उसको भी निकाल सकते थे बड़े आराम से। तो पहले क्या था, चार गुना चार को हम क्या लिख सकते हैं, दो का स्क्वायर। नेक्स्ट क्या था, नौ गुना नौ को हम क्या लिख सकते हैं, तीन का स्क्वायर। नेक्स्ट क्या था, चार का स्क्वायर सोलह, और इन दोनों की मल्टीप्लाई हम करेंगे तो छत्तीस सौ सोलह हमें मिलेगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में सही है। बात समझ पाए? अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसने कहा बियर बीन एक्टर, तो नेक्स्ट क्या है? तो जैसे ही आपने देखा बियर बीन से, जैसे ही बियर और बीन दोनों का रिलेशन है तो ऐसे ही एक्टर का रिलेशन किसके साथ होगा? तो आपने ऑप्शन नंबर बी यहां से देखते ही क्लिक किया कि एक्टर का संबंध किसके साथ होगा, एक्शन के साथ होगा। तो यहां से आपका आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा। तो नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट एक और क्वेश्चन इसी टाइप का आया आपके सामने, इसने कहा वन टू टू सिक्स, नेक्स्ट आपको दिया गया फोर ट्वेंटी टू, नेक्स्ट है five nine one seven three five. आपसे पूछा क्या गया, सो श्रृंखला को पूर्ण कीजिए। तो इसका मतलब आपसे नेक्स्ट पूछा गया कि नेक्स्ट में बताइए क्या आ जाएगा। तो अब बताइए यहां से क्या होगा। मैंने आपको बताया था कि जब भी कोई सीरीज आपके सामने आए तो आपको क्या करना है, लास्ट ये इसकी जो तीसरी और चौथी डिजिट होगी इन दोनों को देखना है कि अगर ये जो डिजिट है इसकी चौथे वाली, ये तीसरे की अगर तीन गुना है तो ये कैसी सीरीज होगी, मल्टीपल होगी। अगर ये तीन गुने से कम है तो ये कैसी सीरीज होगी, डिफरेंस सीरीज होगी। तो आपने देखा चार सौ बाईस का तो ये तीन गुने से तो बहुत कम है, तो इसका मतलब ये क्या है, डिफरेंस सीरीज है। तो आपने यहाँ से इन दोनों का डिफरेंस लिया, कितना आया, आपने कहा जी दो सौ पच्चीस आया। नेक्स्ट आपने इन दोनों का डिफरेंस लिया तो कितना आया, एक सौ छियानवे आया। अब नेक्स्ट आपको डिफरेंस लेना है और यहां तक डिफरेंस लेना है कि यहां पे क्या आएगा। तो जैसे ही आपने देखा यहां से केवल दो ही डिफरेंस लिए और पहला आपने देखा दो सौ पच्चीस, तो दो सौ पच्चीस क्या है, ये किसी ना किसी का स्क्वायर है। तो ये किसका स्क्वायर मैं लिख सकता हूं, पंद्रह का स्क्वायर। नेक्स्ट आपने देखा एक सौ छियानवे, ये भी किसका क्या है, ये भी किसी ना किसी का स्क्वायर है, तो ये किसका स्क्वायर होगा, चौदह का स्क्वायर होगा। अब देखिए ये पंद्रह का स्क्वायर, ये चौदह का स्क्वायर, तो नेक्स्ट किसका स्क्वायर होना चाहिए, तेरह का। तो यहां इन दोनों का डिफरेंस कितना होना चाहिए, एक सौ उनहत्तर होना चाहिए, वन सिक्स नाइन। तो जैसे ही आपने देखा इन दोनों का डिफरेंस आएगा भी कितना, वन सिक्स नाइन ही आएगा। तो नेक्स्ट देखिए यहां से क्या, बारह का स्क्वायर कितना, एक सौ चवालीस। अब आपने देखा इन दोनों का डिफरेंस कितना, एक सौ चवालीस ही आएगा। तो नेक्स्ट क्या आ जाएगा, ग्यारह का स्क्वायर कितना, एक सौ इक्कीस। अब देखिए यहां से जब आप, अब देखिए यहां से क्या है, वन में प्लस हुआ ये, इसमें ये प्लस हुआ, तो यहां से सात सौ पैंतीस में आप क्या एक सौ इक्कीस प्लस करोगे तो आंसर क्या आ जाएगा, पाँच और एक छः, तीन और दो पाँच, सात और एक आठ, आठ सौ छप्पन आपको आंसर मिलेगा, जो कि आपको दिखाई देगा ऑप्शन नंबर फोर में। क्या आप बात समझ पाए? तो ये क्वेश्चन भी इस टाइप के आपके पेपर में पूछे जाते हैं। तो इन दोनों का डिफरेंस क्या था? 225। 225 किसका स्क्वायर? 15 का। नेक्स्ट क्या था? एक सौ छियानवे, ये 14 का स्क्वायर। नेक्स्ट डिफरेंस क्या था? एक सौ उनहत्तर, ये किसका? 13 का स्क्वायर। नेक्स्ट क्या था? 144, ये 12 का स्क्वायर। और नेक्स्ट क्या आ जाएगा? 11 का स्क्वायर कितना? 121। और जब आपने इन दोनों को ऐड किया तो आपको क्या मिला? 856 आपका आंसर आ जाएगा, 856। ऑप्शन नंबर डी यहां से आपका सही होगा। क्या आप बात समझ पाए? नेक्स्ट देखिएगा, इसने कहा नीचे दिए गए सदृश्य को पूर्ण कीजिए, दूरी मीटर गति। तो आपको पता होगा यहां से बड़ा आसान सा क्वेश्चन है कि इसका आंसर क्या होगा। उसने लिखा है दूरी मीटर, जो रिलेशन दूरी और मीटर का होगा वो सेम रिलेशन किसका पूछा गया? आपसे पूछा गया कि वो सेम रिलेशन गति का किसके साथ होगा। तो अब आपको पता है कि देखिए अगर आपको मान लो यहां से ये बात नहीं पता कि गति का क्या हो जाएगा, आपको सेकंड भी दिया गया, घंटा भी दिया गया, किलोग्राम भी दिया गया और मीटर पर सेकंड। तो देखिए किलोग्राम तो होगा नहीं, तो इन तीनों में से कोई एक होगा। मान लो आपको कंफ्यूजन है कि इन तीनों में से क्या एक होगा, तो आपको देखिए पता है कि स्पीड बराबर क्या रहेगा, डिस्टेंस अपॉन टाइम रहेगा। अब दूरी किस में मापेंगे हम? दूरी को बोल दिया गया कि दूरी क्या होगी, मीटर में। और टाइम किस में मापेंगे? जब दूरी मीटर में है, डिस्टेंस मीटर में दी गई है, तो टाइम हम सेकंड में लेंगे। बात समझ पाए? टाइम किस में लेंगे हम? सेकंड में लेंगे। अब आपसे पूछा गया कि दूरी का क्या है, मीटर, तो स्पीड का क्या हो जाएगा, गति का क्या हो जाएगा, मीटर पर सेकंड। तो आप क्या लिख सकते हो यहां से, ऑप्शन आपका डी सही हो जाएगा, मीटर पर सेकंड। क्या आप बात समझ पाए? तो यहां से क्या हो जाएगा, मीटर पर सेकंड। आप अगर मान लो आपको इसमें कंफ्यूजन था कि यहां से सेकंड लूं, घंटे लूं या फिर मीटर पर सेकंड लूं, तो आप इस तरीके से निकाल सकते हो। हालांकि आपको देखते ही पता लगना चाहिए था कि जब दूरी को मीटर बोला गया तो गति को क्या लिखेंगे हम, मीटर पर सेकंड लिखेंगे। लेकिन फिर भी मैंने आपको क्लियर करा दिया अगर आपको इसमें कोई डाउट रहा था तो। नेक्स्ट देखिएगा, इस क्वेश्चन का भी आंसर बताइएगा जल्दी से, क्या होगा आपके अकॉर्डिंग आंसर क्या होगा। इसने कहा five eight nine eleven eight sixteen four fourteen ट्वेल्व एट एटीन, और यहाँ पे आपसे पूछा गया कि यहाँ क्या होगा, क्या आएगा यहाँ पे। तो अब देखिए मैंने ये भी आपको बता रखा है कि जब भी आपको सा-, आपके सामने इस टाइप का कोई क्वेश्चन आए तो आपने देखा कि इधर कितने नंबर है, तीन, और इस साइड में चार है, तो इसका मतलब इनका रिलेशन क्या होगा, इस तरफ से इस तरफ को होगा। बात समझ पाए? अब रिलेशन कोई भी हो सकता है, मल्टीप्लाई होके कुछ डिवाइड हो रहा हो या फिर ऐड होके कुछ डिवाइड हो रहा हो, वो अब आपको देखना है कि क्या होगा। लेकिन जब भी इस टाइप से कोई क्वेश्चन आएगा, तीन ये नीचे की तरफ दिए गए होंगे और चार इधर, अगर मान लो चार नीचे की तरफ दिए गए होते और तीन इधर, तो रिलेशन कहाँ होता, अधिकतर क्वेश्चन में रिलेशन ऊपर से नीचे की तरफ होता। तो अब देखिए यहाँ से क्या आ सकता है, जैसे ही आपने देखा ये तीन छोटे नंबर और ये एक तीन से, मतलब ये क्या है, इस तरफ से इस तरफ इंक्रीज ऑर्डर में है, बढ़ते क्रम में है। तो आपने देखा जैसे ही आपने इन तीनों को ऐड किया, तो इन तीनों को ऐड करने के बाद आपको क्या मिला, इन तीनों को ऐड करने के बाद आपको 22 मिला। लेकिन यहाँ पे दिया क्या गया है, 11 दिया गया। तो 11 कैसे आया होगा, आपने 22 को 2 से डिवाइड किया तो कितना आया जी, 11। तो इसका मतलब क्या है कि जो ये तीन नंबर दिए गए थे इन तीनों को जोड़ के उसका हाफ कर दिया गया। अब देखते हैं ये कंसेप्ट क्या आगे भी सेम रहेगा। तो जैसे ही आपने देखा तो यहां से भी आपने ऐड किया 8 प्लस 16 प्लस 4, तो यहां से क्या आया आपका 28 आया। तो यहाँ पे क्या दिया गया है आपको 14 दिया गया, तो ये भी कैसे आ जाएगा 2 से डिवाइड करने पर। तो कंसेप्ट क्या है आपका, बिल्कुल सही है। तो इसका मतलब यहाँ आंसर क्या बनेगा, अब देखिए 18 12 30 8 38, तो इनका सभी का योग क्या होगा, 12 प्लस 8 प्लस 18, तो आपने कहा जी 38 होगा। 2 से आपने डिवाइड किया तो क्या आ जाएगा, 19 आ जाएगा। तो देखिए क्या 19 ऑप्शन में है, हाँ जी बिल्कुल आपने कहा बी ऑप्शन में है। तो यहां से क्या हो जाएगा, आपका आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या आप बात समझ पाए? तो देखिए इस टाइप से क्वेश्चन आपको दिया हुआ था या फिर एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। तो इनमें आपको अधिकतर क्वेश्चनों में क्या होता है, आपको कंफ्यूजन रहता है कि इसको सोल्व कहां से कहां तक करें, मतलब किस साइड से सोल्व करें इसको। तो मैंने आपको बताया कि अधिकतर क्वेश्चनों में जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आए, जिस तरफ नंबर ज्यादा हो उस तरफ आप सोल्व करने की पहले, सबसे पहले आपको यही प्रायोरिटी आपको देनी होगी कि इस तरफ से इस तरफ को सोल्व करें। हो सकता है एक दो क्वेश्चन ऐसा हो कि इस तरफ से इस तरफ नया आंसर आए, फिर उसके बाद आपको कोई और सेकंड स्टेप लेना है, लेकिन अधिकतर क्वेश्चनों में आपको यही स्टेप आपका क्लियर कर देगा क्वेश्चन को। बात समझ पाए? तो यहां से आपका ऑप्शन भी सही होगा। अब नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है जी। Good evening.
अब देखिए नेक्स्ट इसने कहा तार्किक अनुक्रम बनाने के लिए दिए गए शब्दों को पुनर्व्यवस्थित कीजिए। तो चार ऑप्शन आपको दिए गए, इनमें से आपको बताना है कि पुनर्व्यवस्थित करना है कि क्या आएगा सबसे पहले, उसके बाद क्या आएगा, उसके बाद क्या और लास्ट में क्या आएगा। तो आपको क्या दिया गया ऑप्शन ए नौकरी का चयन, ऑप्शन बी एडमिशन, साक्षात्कार और शिक्षा। तो अब देखिए जैसे ही आपने my career चैनल ज्वाइन किया, मान लो यहाँ पे आपने क्या एडमिशन लिया, तो सबसे पहले जैसे ही आपके सामने आया my career चैनल, तो आप वहाँ पे क्या करोगे, एडमिशन लोगे। तो जैसे ही आपने यहाँ एडमिशन लिया तो सबसे पहले क्या आ जाएगा, दो नंबर आ जाएगा। दो पे क्या है, एडमिशन, कि आपने my career चैनल पर क्या लिया, एडमिशन लिया। अब एडमिशन लेने के बाद हमने आपको क्या दी, शिक्षा दी, तो फिर क्या आ जाएगा, दो के बाद चार आ जाएगा। एडमिशन के बाद क्या दी हमने आपको, शिक्षा दी। फिर शिक्षा के बाद क्या होगा आपका, जब आपकी शिक्षा कंप्लीट होगी तो आप क्या करोगे, पेपर दोगे, साक्षात्कार दोगे। तो जैसे ही आपने पेपर दिया, साक्षात्कार दिया, शिक्षा कंप्लीट होने के बाद, तो फिर उसके बाद क्या हुआ, आपका नौकरी में चयन हुआ। जब आपने पेपर क्लियर किया तो आपका क्या हुआ, नौकरी में चयन हुआ। तो ये आपकी तार्किक एक वो बन जाएगा जो आपसे पूछा गया, एक अनुक्रम में हम इसको रखेंगे कि सबसे पहले क्या आ जाएगा, दो नंबर आपने एडमिशन लिया, उसके बाद आपने शिक्षा ली, शिक्षा के बाद आपने पेपर दिया और उसके बाद आपका नौकरी में चयन होगा। तो यहाँ से आपका बन जाएगा दो चार तीन एक, जो कि आपको दिखाई देगा ऑप्शन नंबर बी में। ठीक है, कहाँ दिखाई देगा, ऑप्शन नंबर बी में, दो चार तीन एक। क्या बात समझ पाए? तो इस टाइप से क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट क्या पूछा गया आपसे। अब इसमें पूछा गया कि एक दो तीन चार पाँच छः को ऑक्सीजन लिखा जाए, आठ नौ चार एक छः को आर्गन लिखा जाए, तो इसी कूट भाषा में सात नौ पाँच एक छः को किस प्रकार कूटबद्ध किया जाएगा। तो यहाँ से देखिएगा, थोड़ा सा आपको ध्यान देने वाली बात होगी। आपको क्या करना है इस क्वेश्चन में, थोड़ा सा ध्यान देना है। जैसे उसने लिखा one two three four five six, इसको क्या लिखा, ऑक्सीजन। ठीक है, इसके बाद उसने क्या लिखा, eight nine four one six argon. अब आपसे पूछा क्या गया, आपसे पूछा गया है सेवन नाइन फाइव वन सिक्स। अब देखिए ये आपके बहुत से डाउट क्लियर करा के जाएगा ये क्वेश्चन।
सबसे पहली बात, आपको जब भी इस टाइप का कोई क्वेश्चन दिया गया होगा तो उसमें क्या कुछ ना कुछ रिलेशन दिया गया होगा। और मैंने आपको बता रखी है एक सिंपल सी बात कि जब भी आपको दो दिए जाए या दो से ज़्यादा दे के एक पूछ लिया जाए, जैसे पहले एक दिया फिर दूसरा दिया, उसके बाद ये तीसरे वाला आपसे पूछ लिया गया कि बताइए यहाँ पे क्या बनेगा, तो उसमें क्या है, जो ये आपको चार ये पांच नंबर आपको दिए गए हैं, इनमें से हो सकता है ये सभी नंबर यहाँ पे कॉमन हो, हो सकता है कि इनमें से कुछ नंबर यहाँ पे कॉमन हो, और हो सकता है कि कोई भी नंबर कॉमन न हो। और जब ऐसी सिचुएशन आएगी, ऐसी कंडीशन आएगी कि कोई भी नंबर कॉमन नहीं होगा, तो आपको फिर क्या करना है कि इनमें कोई ना कोई रिलेशन ढूंढना होगा। लेकिन अगर इनमें से क्या है कि कुछ भी यहाँ पे कॉमन मिले तो आपको डायरेक्ट आंसर करना है। कैसे, जैसे ही आपने देखा सेवन, तो आपने कहा जी सेवन तो यहाँ पे नहीं है, लेकिन सेवन के अलावा जैसे ही आपने देखा नाइन, तो नाइन ये रहा, तो नाइन यहाँ पे क्या है, कहाँ है, लेफ्ट से दूसरे पर है, तो यहाँ लेफ्ट से दूसरे पर क्या है, आर, तो आपने कहा जी नाइन का कोड are हो जाएगा। समझना बात को। फिर आपने क्या कहा जी फाइव, नाइन के बाद क्या देखा आपने फाइव, फाइव आपको कहाँ दिखाई दिया, ये रहा राइट से दूसरा, तो राइट से दूसरा क्या है, ई, तो आपने कहा आर के बाद ई आ जाएगा। उसके बाद देखिए वन, वन यहाँ पे भी है राइट से दूसरा सेकंड वाले में, तो यहाँ पे क्या है, राइट से दूसरा ओ, और वन यहाँ पे भी है लेफ्ट से पहले वाले में, लेफ्ट से पहला, तो यहाँ पे भी क्या है ओ, तो इसका मतलब वन का कोड क्या होगा, ओ होगा। इसके बाद देखिए सिक्स की बात आई, तो सिक्स यहाँ है राइट से पहला, दूसरे वाले में भी और पहले वाले में भी, तो दोनों जगह क्या है, एन कॉमन है, तो इसका मतलब छह का क्या हो जाएगा आपका, एन हो जाएगा। अब बचा कौन, सात बचा, बचा कौन, सात बचा। अब देखिए सात इसमें कॉमन नहीं है, तो यहां से हम कौन सा लेटर लेंगे कि सात का जो कोड आ जाएगा। तो उसके बाद देखिए अब हम चलेंगे ऑप्शन की तरफ। केवल ये जो चार लेटर है ये केवल आपको एक ही ऑप्शन में दिखाई देंगे। जैसे ही आपने देखा पहले वाले में नहीं दिखाई दिए, दूसरे वाले में नहीं, तीसरे तो किसमें दिखाई दिए, चौथे वाले में। ये चार के बाद के चार लेटर आपको दिखाई दिए और चौथे ऑप्शन में क्या दिखाई दिया, एफ भी आपको दिखाई दिया। अब देखिए सेवन इनमें कॉमन नहीं है और न ही एफ यहाँ पे है, सेवन न तो इस इनमें है और न ही एफ यहाँ पे है, तो यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। तो यहां से आप आंसर क्या करोगे, ऑप्शन नंबर डी करोगे। आंसर क्या होगा आपका, ऑप्शन नंबर डी यहां से आंसर हो जाएगा। क्या आप बात समझ पाए? इस टाइप की कंडीशन में आपको फिर ऑप्शन से चेक करना है। अब यहाँ पे इसमें मान लो अगर कोई और कंडीशन होती तब यहाँ पे क्या होता, ये ऑप्शन आपको, ये जो चार बाद के लेटर थे आर ई ओ एन हो सकता था अब वो आपको किसी और ऑप्शन में भी मिल जाए, तो उसके लिए वो कंडीशन यहाँ पे उसको चेंज करनी पड़ती। ऐसा नहीं कि इसी कंडीशन से यहाँ पे उसने किसी और ऑप्शन में भी आर ई ओ एन लिख दिया और यहाँ पे दूसरे ऑप्शन में मान लो आपको दे दिया जी, R E O N, तो अब ऐसा आपको नहीं देता। कब देता ऐसा कि जब वो सात के लिए इसमें कोई और कंडीशन आपको देता। ये बात आपको यहां से क्लियर करनी है। तो यहां से आंसर क्या आ जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, इसने कहा यदि किसी विशेष कूट भाषा में डाइवर्सिटी को ग्यारह सौ उनासी के रूप में कूटबद्ध किया जाए और यूनिटी को, अच्छा यूनिटी को किस भाषा में कूटबद्ध करे, तो देखिए यहां से सबसे पहले आपको यह जानना है कि डाइवर्सिटी को उसने क्या किया है, ग्यारह सौ उनासी। तो डाइवर्सिटी को ग्यारह सौ उन्यासी उसने कोड किया है। तो अब देखिए कोड क्या हो सकता है, अच्छा ऊपर आपको दिखाई नहीं दे रहा, मैं इसको नीचे लिख देता हूं, ठीक है, मैं इसको नीचे लिख देता हूं। अब देखिए ये कोड था आपके सामने। अब इसमें क्या है, हो सकता है कि जो ये ग्यारह सौ उन्यासी आया होगा, ये इन सभी का जो ये लेटर आपको दिए गए थे इन सभी के नंबर आपने देखे D four I nine V twenty two E five R eighteen S nineteen I फिर से क्या आया नाइन आया, टी ट्वेंटी और वाई ट्वेंटी फाइव। आपने इन सभी के नंबर लिखे ऊपर। हो सकता है क्या कि आपने ये सभी ऐड किए और ये ऐड करने के बाद ये तो ये आ जाएगा, ये ऐड करने के बाद हो सकता है कि इन सभी को ऐड करने के बाद ये आ जाए, या फिर इन सभी की मल्टीप्लाई अगर आप करोगे तो ये तो आएगी नहीं, बहुत ज़्यादा आ जाएगी, क्योंकि जैसे ही आपने इनमें से दो तीन नंबर की ही मल्टीप्लाई की इससे ज़्यादा आ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से कंडीशन आपकी क्या रहेगी, जैसे ही आपने इन सभी को ऐड किया तो ऐड करने के बाद क्या आ जाएगा आपका, एक सौ इकतीस आपका आ जाएगा। जैसे ही आपने इन सभी को ऐड किया four nine twenty two five eighteen nineteen nine twenty और ट्वेंटी फाइव को, तो कितना आ जाएगा इन सभी का सम वन थ्री वन आ जाएगा। लेकिन आपको दिया कितना गया है, ग्यारह सौ उन्यासी दिया गया। तो अब देखिए ये टोटल लेटर कितने होंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, टोटल कितने लेटर आए, नौ आए। तो जैसे ही आपने इन सभी का योग किया, इन सभी को ऐड किया तो कितना आया वन थ्री वन। अब टोटल लेटर कितने थे नाइन, तो नाइन की मल्टीप्लाई की तो कितना आ जाएगा आपका नाइन वन जा नाइन, तो ग्यारह सौ उनासी आपका आ गया। क्या आप बात समझ पाए? तो कंसेप्ट क्या था कि जो भी ये लेटर दिए गए थे आपने इन सभी के नंबर लिखे और इन सभी के नंबर लिखने के बाद उनको ऐड किया और ऐड करने के बाद इसका नौ गुना, जो भी जितने भी यहाँ पे लेटर दिए गए थे उतना ही गुना करने के बाद ये कोड दिया गया। अब आपसे पूछा गया था यूनिटी का, आपसे पूछा क्या गया, आपसे पूछा गया था यूनिटी का कोड क्या होगा। तो देखिए यू को क्या लिखोगे आप, 21 प्लस एन को क्या लिखोगे 14, आई 9, टी 20 और वाई कितना 25। तो जैसे ही आपने इन सभी को ऐड किया तो यहां से क्या आ जाएगा, अब देखिए आपने इन सभी को ऐड किया, सबसे पहले 21 और 9 को ऐड किया तो कितना बना जी 30, 30 और 20 50, 20 70, 5 75, तो टोटल ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, ये सब कितना बना 75 प्लस 14, तो यहाँ से बना 5 4 4 9, 7 और 1 8, 89 बना आपका। तो आपने जैसे ही इन सभी को ऐड किया, इन सभी को ऐड करने के बाद कितना बना 89 बना। तो अब देखिए टोटल लेटर कितने थे इसमें, 5 थे, तो इसका 5 गुना कर दीजिए। तो जैसे ही आपने 5 गुना किया तो कितना आ जाएगा 445 आपका आ जाएगा। और 445 आपको कहाँ मिलेगा, ऑप्शन नंबर 2 में मिलेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी में आपको 445 मिलेगा। क्या आप बात समझ पाए सभी? कंसेप्ट क्या था, जो भी आपको ये डाइवर्सिटी दिया गया था, आपने इन सभी के लेटर, जो ये लेटर आपको दिए गए थे, आपने इन सभी के नंबर लिखे और नंबर लिखने के बाद उनको ऐड किया, ऐड करने के बाद आया 131 और टोटल ये कितने लेटर थे इसमें 9, तो 131 का 9 गुना आपने किया तो ग्यारह सौ उनासी आया। बात समझ पाए? इसके बाद जैसे ही आपने देखा यूनिटी, यूनिटी को आपने लिखा और उसका उन सभी को ऐड किया तो आया 89। अब यूनिटी में लेटर कितने 5, तो 5 की मल्टीप्लाई की 445 आपको मिला, जो कि ऑप्शन बी में आपका आंसर है। क्या आप बात समझ पाए? नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट इसने कहा कि यदि किसी विशेष कूट भाषा में इसको ये लिखा जाता है तो नेक्स्ट का कोड बताइए क्या होगा। बड़ा आसान सा क्वेश्चन है, जैसे ही आपने इसको देखा तो देखते ही आप इसका सॉल्यूशन करोगे। कैसे? यू, अब देखिए यू का नंबर कितना 21, यहाँ पे क्या है यू, यू का नंबर कितना 21, यहाँ पे क्या है टी, टी ट्वेंटी यानी कि 1 माइनस हुआ है, आर अट्ठारह, क्यू सत्रह, 1 माइनस हुआ है, ए वन माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा जेड आ जाएगा और यहां से एन, तो इसका मतलब क्या है कि इसमें माइनस वन का कंसेप्ट है। तो नेक्स्ट जो आपसे पूछा गया इसका भी नेपच्यून आपसे पूछा गया तो इसका भी क्या हो जाएगा माइनस वन। तो देखिए एन फोर्टीन, एन से पहले क्या आ जाएगा एम आ जाएगा, ई से पहले क्या आ जाएगा आपका डी आ जाएगा, पी से पहले आपका ओ आ जाएगा, और टी से पहले क्या आ जाएगा, एस आ जाएगा, यानी कि ए ऑप्शन भी हो सकता है और सी भी और डी भी। अब देखिए टी से पहले क्या आया आपका, एस आया, यू से पहले क्या आ जाएगा, यू ट्वेंटी वन और टी ट्वेंटी, एन कितना फोर्टीन, एन से पहले क्या आ जाएगा एम, जो कि आपको मिलेगा केवल ऑप्शन नंबर सी में। तो यहां से क्या है कंसेप्ट की हर एक लेटर में से माइनस वन माइनस वन आपका हो रहा है। तो जैसे ही आपने माइनस वन माइनस वन किया तो आपका आंसर क्या मिला, ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर बना। क्या आप बात समझ पाए? बड़ा आसान सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट इसने कहा कि बताइए दी गई श्रृंखला में आठवें पद का पद के मूल्य का पता लगाइए। सात आपको दिए गए हैं, आपसे नेक्स्ट पूछा गया है। अब ये आठवें पद के मूल्य ना बोल के आपसे क्या बोल सकता था कि दी गई श्रृंखला में अगले पद का पता लगाइए, क्योंकि सात आपको दिए गए हैं। तो देखिए जैसे ही उसने दिया बारह, बारह से क्या है दो गुना चौबीस, पंद्रह का दो गुना तीस, अट्ठारह का दो गुना छत्तीस, तो बाईस का दो गुना कितना हो जाएगा, चवालीस हो जाएगा। तो यहां से भी आपका आंसर क्या आ जाएगा, फोर्टी फोर आ जाएगा। कितना आसान सा क्वेश्चन था, केवल दो दो का उसने रिलेशन बनाया। जैसे देखिए इसको मैं एक बार क्लियर कर देता हूं, अगर आपको कोई भी डाउट रहा हो। बारह चौबीस लिखा तो ये इसका कितने गुना, दो गुना। नेक्स्ट उसने पंद्रह और थर्टी लिखा तो ये इसका कितने गुना, दो गुना। नेक्स्ट उसने क्या लिखा था, अट्ठारह और थर्टी सिक्स, तो ये कितना है इसका दो गुना। तो नेक्स्ट बाईस का दो गुना क्या हो जाएगा, चवालीस। तो यही आपका आंसर था। बात समझ पाए? केवल दो गुना दो गुना दो गुना। नेक्स्ट देखिएगा, अब देखिए एक और क्वेश्चन इसी टाइप का आया जो मैंने लास्ट आपको बताया था कि ये कई कई डाउट आपके क्लियर करके जाएगा, तो उसी टाइप का ये क्वेश्चन आया। तो इसमें भी आपको क्या करना है कि बिहार का कोड ये दिया गया है, दिल्ली का कोड ये दिया गया है और आगरा का कोड क्या होगा। तो देखिए सबसे पहले आपसे क्या पूछा गया, आगरा। मैं डायरेक्ट इसको यही लिख देता हूं क्योंकि ये आपको मैंने बताया था कैसे करना है। तो देखिए सबसे पहले ए दिया गया है आपको, तो ए आपने देखा बिहार में, तो बिहार में कहाँ, सेकंड लास्ट, तो यहाँ पे क्या है फाइव, तो आपने लिखा ए का कोड क्या है, फाइव है। बात समझना यहाँ से एक बार फिर से। अब आपने देखा जी जी, तो जी आपने देखा जी ने तो दिल्ली में है नहीं बिहार में है, तो आपने जी छोड़ दिया कि जी का हमें कोड नहीं पता क्या होगा। जी के बाद आपने देखा आर, तो आर देखा आपने कहाँ, बिहार में लास्ट वाला, तो यहाँ पे क्या है, चार है, तो आर का कोड क्या आ जाएगा आपका, चार आ जाएगा। फिर आपने देखा ए, ए का कोड आपको पता है कि क्या होगा, पांच। तो आपने इन तीन लेटर के नंबर जान लिए कि पहले पांच, फिर गैप आ जाएगा, फिर चार और पांच। तो अब आप इनको चेक करिएगा। सबसे स्टार्टिंग में क्या दिया गया ऑप्शन ए में छः, आना क्या चाहिए पांच, तो ऑप्शन ए यहां से गलत। सेकंड में क्या आना चाहिए, यहाँ पे पांच आना चाहिए और एक यहाँ पे हमें पता नहीं कि क्या आएगा, उसके बाद चार और पांच आना चाहिए।
अब देखिए लास्ट में क्या है, पाँच छः चार नहीं, तो यहाँ से क्या है आपका ऑप्शन नंबर बी केवल सही है कि यहाँ पे स्टार्टिंग में पाँच दिया गया और यहाँ पे चार दिया गया और लास्ट में पाँच, तो इसका मतलब यहाँ पे छः आ रहा होगा, तो यहाँ से आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अब देखिए एक बार फिर से क्या है कि आपके पास केवल तीन नंबर थे, पाँच स्पेस चार पाँच, और यही तीनों नंबर केवल आपको एक ही ऑप्शन में दिखाई दिए, केवल आपको एक ही ऑप्शन में दिखाई दिए। क्यों? क्योंकि उसने यहाँ पे हमें जी का कोड नहीं बताया कि जी का कोड हम कैसे निकाले, तो इसीलिए उसने ऑप्शन में अपनी तरफ से जी का कोड रख दिया। अब देखना यहाँ से जो ये आपको मिला ये किसी और ऑप्शन में नहीं मिला, अगर किसी और ऑप्शन में भी मिलता तो वो यहाँ आपको जरूर बताता कि जी का कोड आपको कैसे निकालना है। क्या आप बात समझ पाए? तो यहाँ से आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट बताइए, नेक्स्ट इसने कहा दी गई श्रृंखला में एक गलत संख्या है, वह संख्या क्या है? अब देखिए ये आपको दिया गया, इसमें आपको बताना है कि गलत कौन सा है। One zero four, one one seven, one thirty, one four five, next क्या है वन फाइव सिक्स और वन सिक्स नाइन। अब देखिए मैंने आपको क्या बताया था कि ये सभी कैसे नंबर है, पास पास वाले हैं, तो ये तो इसका दो गुना तो है नहीं, दो गुना से भी कम है, तो इसका मतलब इनमें सभी में क्या होगा, डिफरेंस होगा। तो जैसे ही आपने इन दोनों का डिफरेंस लिया तो कितना आया जी, तेरह आया। फिर आपने इन दोनों का डिफरेंस लिया कितना आया, तेरह आया। अब यहां से जैसे ही आपने डिफरेंस लिया, आपको बताना क्या है, आपको बताना है कि गलत नंबर कौन सा है, आपको बताना है कि गलत नंबर कौन सा है। तो देखिए जैसे ही आपने लिया इन दोनों का डिफरेंस कितना आया जी, पंद्रह आया। और यहां से इन दोनों का डिफरेंस कितना आया, ग्यारह आया। ठीक है, इन दोनों का डिफरेंस कितना आया, ग्यारह आया। नेक्स्ट आपने फिर से डिफरेंस लिया तो कितना आया, तेरह आया। अब समझना बात को कैसे करेंगे। अब आपको पता करना है कि इनमें से कोई एक नंबर गलत है, वो गलत नंबर कौन सा है। तो आपने देखा कि तेरह आपको पहले दिखाई दिया, उसके बाद फिर से तेरह और फिर से तेरह, तो इसका मतलब तेरह आपको तीन बार दिखाई दिया, तेरह की क्वांटिटी यहाँ पे ज्यादा है, तो इसका मतलब कि यहाँ पे भी गैप आपका तेरह तेरह का रहा होगा। अब देखिए कैसे पता करेंगे। तो जैसे ही आपने देखा एक सौ तीस और एक सौ छप्पन के बीच में टोटल गैप कितना है, तो आपने देखा जी यहां से यहां तक पंद्रह और यहां से यहां तक ग्यारह, तो पंद्रह और ग्यारह कितना, छब्बीस। बात समझ पाए? अब देखिए ये गैप एक तो यहां से यहां तक और एक यहां से यहां तक, तो टोटल इसके बीच में कितने आने चाहिए थे, दो, और यहां से दो से जब आप इसको डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा आपका, तेरह आ जाएगा। तो इसका मतलब क्या है कि एक सौ चार में से तेरह माइन, एक सौ चार में तेरह ऐड किया तो एक सौ सत्रह आया, एक सौ सत्रह में आपने तेरह ऐड किया एक सौ तीस आया, तो एक सौ तीस में अगर आप तेरह ऐड करते हो तो क्या आ जाएगा, 143 आ जाएगा। और यहाँ पे दिया क्या गया है 145, और 143 में आप फिर से 13 ऐड करते हो तो 156 आपको मिलेगा, और फिर से 13 ऐड करोगे तो एक सौ उनहत्तर आपको मिलेगा। तो इसका मतलब सभी के बीच में डिफरेंस कितना था, 13 13 का डिफरेंस था। तो यहाँ पे ये 145 क्या है, गलत है। तो यहाँ से आपने बी ऑप्शन किया कि इस सीरीज में 145 गलत दिया गया था। क्या आप बात समझ पाए? नेक्स्ट देखिएगा, इसने कहा ओल को 25 लिखा जाए और 9 को 52 लिखा जाए तो एन ओ एन ई को क्या लिखा जाएगा, नन को क्या लिखा जाएगा? तो बताइए जल्दी से यहां पे आपके अकॉर्डिंग क्या आंसर होगा। अब देखिए आपको तीन लेटर दिए गए हैं ए डबल एल और यहां पे दिया गया है 25। तो जैसे ही आपने दिखा कि ए वन, एल ट्वेल्व और एल ट्वेल्व, आपने इन सभी के नंबर मेंशन किए, तो नंबर मेंशन करते ही आपने कहा जी 12 और 12 24 और एक 25। तो यहां से डायरेक्ट आपको पता चला कि ये जो तीन लेटर दिए गए थे इन सभी के नंबर, जो इन सभी के नंबर थे उनको ऐड करने पे 25 बना। ऐसे ही 9 को क्या दिया गया था, एन ओ डब्ल्यू को लिखा गया था 52, तो एन कितना 14, ओ कितना 15 और डब्ल्यू कितना 23। तो अब देखिए 5 4 9 और 3 12, तो यहां से क्या आ जाएगा 52 आ जाएगा आपका। बात समझ पाए? नेक्स्ट आपसे पूछा क्या गया था, आपसे पूछा गया कि नन का कोड क्या होगा। तो आप बड़े आराम से निकाल सकते हो नन का कोड। तो एन का कितना 14, ओ कितना 15, एन कितना फिर से 14 और ई 5। तो अब देखिए चौदह तीन बयालीस, एक तैतालीस और पाँच अड़तालीस, तो यहाँ से क्या आ जाएगा 48 आ जाएगा आपका, जो कि आपको ऑप्शन बी में दिया गया है 48। क्या आप बात समझ पाए? अब यहां से कोड और क्या दे सकता था, मान लो यहां से कोड दे सकता था आपको, दूसरा कोड यहां पे दे दिया जाता 50, यहां पे दे दिया जाता 104, तो यहां पे क्या हो जाता, तो इसका भी दो गुना हो जाता 96। ये भी कंडीशन आपको पेपर में दी जा सकती है, तो उसमें आपको कंफ्यूज नहीं रहना कि यहाँ पे तो हमारा योग कितना आया 25 और दिया है 50, तो इसका दो गुना दिया गया है। हो सकता है इसका चार गुना दिया गया हो, हो सकता है इसका यहाँ पे दे सकता था 12.5। क्या बात समझ पाए? तो कोई भी कंडीशन यहां से बना सकता था। तो आपको क्या करना है कि जब भी लेटर से नंबर दिए गए होंगे आप इन सभी के नंबर मेंशन करके उन सभी को ऐड करके, या फिर हो सकता था कि यहां से क्या दिया जा सकता था 144 भी ऑल को हम क्या लिख सकते थे। बहुत सारी कंडीशन यहां से बन सकती है, लेकिन आपको ध्यान कहां रखना है कि उसने जब 25 दिया तो इसका मतलब इन सभी को ऐड करके ये आ सकता है। अगर यहाँ पे मान लो दिया गया होता 120 के आसपास, तो 120 के आसपास आप कैसे सोचते कि ऑल को 120 के आसपास कैसे लिखे कि इन की मल्टीप्लाई करके कुछ आया हुआ होगा। बात समझ पाए 120 के आसपास, क्योंकि आपको पता है कि ऐड करके इतना बड़ा नंबर नहीं आ सकता। तो ये आपको ध्यान रखनी है बातें। नेक्स्ट देखिएगा, फिर से एक और डायरेक्शन का क्वेश्चन आया, इसने कहा लक्ष्मण अपने घर से 15 किलोमीटर पश्चिम गया। अब देखिए इसको फिर से मैं कैसे करूंगा, विदाउट डायग्राम NESW method से, बड़ा आसान सा हो जाएगा। आप भी एक बार करके जल्दी से आंसर बताओ, NESW से करो और बताओ जल्दी से कि आंसर क्या आएगा। ये नॉर्थ उत्तर, ईस्ट पूर्व, साउथ दक्षिण, वेस्ट पश्चिम। उसने कहा लक्ष्मण अपने घर से 15 किलोमीटर पश्चिम की ओर गया। तो अब देखिए यहां से पश्चिम की ओर जब वो गया तो कितना चला, 15 किलोमीटर, यानी कि पश्चिम की ओर 15 किलोमीटर चला। फिर बाईं ओर मुड़ा और 20 किलोमीटर चला। अब देखिए यहां से बायां कौन सा होगा, बायां इस तरफ होगा और दायां उस तरफ होगा। तो उसने कहा वहां से वो बायां मुड़ा और बायां मुड़कर वो कितना चला, 20 किलोमीटर चला। अब 20 किलोमीटर जब वो गया, वह फिर पूर्व की ओर मुड़ा और 25 किलोमीटर गया। अब यहां से फिर से वो पूर्व की ओर मुड़ा, यानी कि ईस्ट की तरफ मुड़ा और कितना, 25 किलोमीटर वो गया। अंत में बाईं ओर मुड़ा और फिर से 20 किलोमीटर गया और यहां से एक बार फिर से वो बाईं ओर मुड़ा और कितना चला, 20 किलोमीटर फिर से चला। तो वह अपने घर से कितनी दूरी पर था, आपसे पूछा गया है कि वह अपने घर से कितनी दूरी पर था। तो मैंने देखिए आपको बताया था कि नॉर्थ और साउथ क्या है, एक दूसरे के अपोजिट। मैंने कहा जी मैं नॉर्थ में भी 20 चला और फिर साउथ में भी 20 चला, तो इसका मतलब दोनों क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे। फिर मैंने क्या कहा आपको कि ईस्ट में मैं 25 किलोमीटर चलता हूं और वेस्ट में 15 किलोमीटर। तो जब आप इन दोनों को कैंसिल करोगे तो यहां से ईस्ट 25 में से वेस्ट 15 कैंसिल होके कितना बच जाएगा, ईस्ट में 10 किलोमीटर बच जाएगा। क्या आप बात समझ पाए? तो आपका आंसर क्या होगा कि वह अपने घर से कितनी दूरी पर था, तो आंसर क्या है, 10 किलोमीटर। तो यहां से आप आंसर करोगे ऑप्शन नंबर बी 10 किलोमीटर। अगर आपसे डायरेक्शन पूछी जाती कि वह अपने घर से किस दिशा की ओर था, तो 10 किलोमीटर कहां पे बचा वो, लास्ट में ईस्ट में, तो कौन सी डायरेक्शन में था वो। अगर आपसे डायरेक्शन भी पूछी जाती तो आप डायरेक्शन में भी क्या बोलते कि 10 किलोमीटर ईस्ट दिशा में वो था। बात समझ पाए? लेकिन आपसे यहां से केवल डिस्टेंस ही पूछी गई तो आपने कहा जी 10 किलोमीटर। देखिए कितना आसान सा तरीका है। नेक्स्ट देखिएगा, इसने कहा चार नौ चार पांच नौ चौदह तेईस। तो नेक्स्ट आपको बताना है कि नेक्स्ट क्या होगा। तो जैसे ही आपने देखा क्या 4 5 9 14 23, नेक्स्ट आपको बताना है कि क्या होगा। तो अब देखिए इसमें कंसेप्ट क्या यूज है। जैसे ही आपने देखा कि 4 में 1 प्लस किया तो 4 और 1 कितना, 5, अब पांच में कितने, अब देखिए यहां से चार और एक पांच हुआ। अब पांच में फिर से ये दोनों को ऐड किया, चार और पांच नौ, चार और पांच कितना बना, नौ बना। नौ के बाद फिर से उसने इसको छोड़ दिया और फिर से क्या लिया, अगला नंबर पांच और नौ चौदह। अब चौदह में फिर से इसको छोड़ दिया और इन दोनों को लिया, नौ और चौदह तेईस। अब तेईस के बाद उसने फिर से इसको छोड़ दिया तो नेक्स्ट क्या आ जाएगा, चौदह प्लस तेईस, आपका आंसर क्या हो जाएगा, सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन। तो कंसेप्ट क्या था, कंसेप्ट इसी में था क्वेश्चन में। कैसे कि उसने पहले चार में एक ऐड किया अपनी तरफ से पांच, अब फिर उसने क्या किया, इन दोनों को ऐड किया, चार प्लस पांच अगला नंबर लिख दिया। फिर उसने फिर उसने क्या किया, पहले वाले को छोड़ के इन दोनों को लिखा और इसको इन दोनों को ऐड किया तो ये आया। फिर उसने इन दोनों को छोड़ दिया और नौ और चौदह को ऐड किया तो कितना आया जी, तेईस। फिर उसने नौ को छोड़ दिया, चौदह प्लस तेईस को ऐड किया तो कितना बना, सत्ताईस। तो आंसर क्या आ जाएगा, सत्ताईस आ जाएगा जी, सॉरी सैंतीस आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। चौदह प्लस तेईस क्या होगा, सैंतीस होगा, थर्टी सेवन आंसर आ जाएगा, जो कि आपको मिलेगा ऑप्शन नंबर ए में। जी बिल्कुल अनुज कुमार ने आंसर किया है थर्टी सेवन, बिल्कुल वो यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गई थी, ट्वेंटी सेवन लिखा गया था, आना क्या था थर्टी सेवन। अब मान लो अगर आपसे एक और आगे भी पूछा गया तो क्या हो जाएगा, आपको ये सभी छोड़ देने हैं और इन दोनों को ऐड करके लिख देना है। बात समझ पाए? तो ऐसे ही नेक्स्ट कंसेप्ट आपका चलता रहेगा। तो आंसर क्या बना आपका, थर्टी सेवन बना। नेक्स्ट देखिएगा, इसने कहा नीचे दिए गए विकल्पों में से कंसल्टेशन के शब्द को अक्षरों से बनाया जा सकता है। अब देखिए कितना आसान सा क्वेश्चन है। इसने कहा जो आपको ऊपर ये शब्द दिया गया है इससे आप कौन सा शब्द नहीं बना सकते। तो इसका मतलब क्या है कि नहीं बनाने का मतलब जो ऊपर आपको ये दिया गया है इसमें कोई एक दो या ऐसा लेटर होगा जो इसमें नहीं होगा और नीचे हो सकता है। तो अब देखिए उसने क्या कहा, सी ओ एन, पहला ऑप्शन की अगर मैं बात करूं सी ओ एन, तो आपको मिला सी ओ एन, उसके बाद एस भी मिला, सी ओ एन एस मिला, उसके बाद क्या है टी ए एन टी, तो आपने देखा टी ए एन टी, तो पहला क्या है, पहला आपका बन सकता है। दूसरा आपने देखा स्टेशन एस टी ए, तो आपने देखा जी एस ये रहा, टी ये रहा, ए ये रहा, टी आई ओ एन, तो स्टेशन दूसरा भी बन गया। तीसरा देखिए एस ओ, तो आपने देखा एस ये रहा, ओ ये रहा, एल ये रहा, एस ओ एल यू ये रहा, और टी आई ओ एन, तो फिर से देखिएगा इसको, एस ये रहा आपका, ओ ये रहा, एस ओ एल यू, तो सी ऑप्शन भी आपका क्या हुआ, बन गया। तो बचा कौन सा, डी। तो डी में देखते हैं हम कौन से लेटर के कारण वो डी नहीं बन पाया। तो आपने देखा एन ए, तो एन आपको कहाँ दिखाई दिया, ये रहा, ए ये रहा, और T I T O T I O N ये रहा। लेकिन उसने क्या कहा, फिर से ए आपसे पूछ लिया, लेकिन आपके पास कितने ए है, केवल एक ए है, और आपको चाहिए कितने, दो। तो इसका मतलब आप डी ऑप्शन यहां से नहीं बना सकते। बात समझ पाए? तो यहां से आप डी ऑप्शन नहीं बना सकते। क्यों? क्योंकि आपके पास ए केवल कितनी बार है, एक बार, और आपको चाहिए कितनी बार, दो बार। तो यहां से आपका आंसर डी सही हुआ। नेक्स्ट देखिएगा, एक और क्वेश्चन आया, इसने कहा ए बी का पिता है, ए क्या है, बी का पिता है। तो देखिए ए जो है वो बी का पिता है, तो सबसे पहले मैंने बी को लिखा और बी का पिता कौन है, ए है, तो ये कंडीशन बनेगी। उसने कहा बी सी का भाई है, जो बी है वो किसका भाई है, सी का भाई है, तो ये कंडीशन बनी। डी ए की मां है, जो डी है वो किसकी मां है, ए की मां है, ए की मां कौन है, डी। अब नेक्स्ट क्या पूछ लिया गया आपसे, सी डी की, ए की मां है, डी ए की मां है, तो सी डी से किस रूप में संबंधित है, सी डी से किस रूप में संबंधित है, तो किसके अकॉर्डिंग बताना है आपको, डी के अकॉर्डिंग। अब देखना डी के अकॉर्डिंग आपसे पूछा गया तो आपने देखा ए मां, मां में कितनी पीढ़ी का अंतर है, केवल एक का, लेकिन यहाँ पे एक दो तीस, यानी कि तीसरे वाली पीढ़ी में आपको बताना है, तो ए ऑप्शन नहीं होगा। ये क्या है, दादी या नानी। अब देखना यहां से आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन रहा होगा, या तो इसमें क्या है, मिसप्रिंट है, उसने आपसे पूछना क्या था ऑप्शन के अकॉर्डिंग कि डी सी से किस प्रकार संबंधित है, आपको रिलेशन किसके अकॉर्डिंग बताना था, सी के अकॉर्डिंग, जो कि ऑप्शन में दिया गया है। लेकिन आपसे वहां पे थोड़ा सा मिसप्रिंट हो सकता है, हो सकता है डी पहले आया हो और सी बाद में आया हो। जी आपने आंसर किया है डी, डी कैसे होगा बताइए, डी कैसे होगा? तो यहां से क्या है, यहां आपको कर लेना है सी के जगह पे क्या डी, कि डी से सी का क्या रिलेशन है, किससे, डी से सी का क्या रिलेशन है, यानी कि डी सी से किस प्रकार संबंधित है, यानी कि सी से सी के अकॉर्डिंग आपको बताना है। तो देखिए सी के अकॉर्डिंग ये क्या है, ये भाई और ये भाई की माँ, ये सॉरी ये भाई का क्या है, पिता, तो ये इसका भी पिता और ये पिता की माँ दादी, तो यहां से आपका ऑप्शन बी बन जाएगा दादी या नानी। ऑप्शन बी क्या बन जाएगा, दादी या नानी, लेकिन आपका आंसर क्या है, दादी। ठीक है, तो ऑप्शन बी में आपको मिलेगा। अब देखिए वहां से आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा, अगर आप डी के अकॉर्डिंग बात करोगे तो देखिए डी का ये कौन है, डी का ये कौन है? लड़का, और ये लड़के का लड़का, और ये इसका बहन या भाई, इसके बारे में बात नहीं हुई है। तो इसका मतलब ये इसकी पोती या पोता हो सकता था, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन में नहीं दिया पोती या पोता, तो इसका मतलब क्या है, थोड़ा सा मिसप्रिंट हुई है क्वेश्चन में कि सी डी से किस पर किस रूप से संबंधित है, वहां पे होना चाहिए था डी सी से किस रूप में संबंधित है। तो हम जब सी से बात करेंगे तो सी से कैसे हो जाएगा, दादी हो जाएगा। बात समझ पाए? ए है सर, ए कैसे भाई, बी होगा जी अनुज कुमार, बिल्कुल बी होगा। अब देखिए थोड़ा सा कंफ्यूजन आपको यही रहा होगा कि सी के अकॉर्डिंग पूछा गया, तो अगर सी से पूछा जाता तो क्या होता, दादी, जो कि आपका आंसर ऑप्शन में भी है। और अगर डी से पूछा जाता तो यहाँ पे क्या देता, पोता या पोती आपको दिया हुआ होना चाहिए था। नेक्स्ट देखिएगा, उसने कहा वृत्त परिधि वर्ग। तो देखिए वृत्त और परिधि, जैसे ही वृत्त किससे संबंधित है, परिधि से, उसी तरह से वर्ग किससे संबंधित होगा। तो यहां से आंसर क्या हो जाएगा आपका, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी परिमिति, यानी कि परिमाप। जैसे ही आपको बोल दिया गया कि एक वृत्त आपको दिया गया, वृत्त की परिधि निकालिए, यानी कि उसका परिमाप आपसे पूछा गया है, तो ऐसे ही वर्ग का क्या होगा, वर्ग का परिमाप होगा। तो यहां से आंसर आ जाएगा, परिमाप को हम क्या बोल सकते हैं, परिमिति भी बोल सकते हैं। नेक्स्ट देखिएगा, इसने कहा यदि यदि फोर्स को ये लिखा जाए, टाइगर को ये लिखा जाए, तो फायर का कोड क्या होगा। तो देखिए फोर्स को बोला गया उसने, फोर्स को बोला गया है four seven eight two three, tiger को बोला गया है nine six five three eight. Next आपसे पूछा क्या गया है, फायर का कोड क्या होगा, एफ आई आर ई। अब देखिए यहां से आपका जो आया एफ आई आर ई पूछा गया, तो आपने देखा एफ, तो एफ आपको ये दिखाई दिया, तो इसका कोड क्या है, चार। आपने नेक्स्ट क्या है, आई, आई कहाँ पे ये रहा, आई का क्या है, ये रहा सिक्स, आर ये रहा, आर यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी, तो देखिए यहाँ पे क्या है, आर का एट और यहाँ पे भी आर का क्या है, एट, तो ये आया। ई, ई कहाँ है, ये रहा, ई का थ्री और यहाँ पे भी ई का थ्री, तो आंसर क्या बना, फोर सिक्स एट थ्री। आंसर क्या बना, फोर सिक्स एट थ्री, जो कि आपको ऑप्शन ए में दिखाई देगा।
आपको ऑप्शन ए में दिखाई देगा फोर सिक्स एट थ्री। जी आंसर क्या है आपका? डी। नहीं, एक बार आप चेक करो, क्योंकि उसने पूछा है आपसे एफ का, तो एफ कहाँ पे ये रहा, एफ का कितना आ जाएगा फोर। नेक्स्ट क्या है आई, आई कहाँ है ये रहा, आई का आ जाएगा सिक्स, आर कहाँ पे है ये रहा, आर का क्या आ जाएगा एट और ई का थ्री। तो four six eight three option A आपका बनेगा। अनुज कुमार आप एक बार आंसर दोबारा से चेक कर सकते हो, आपका ए ऑप्शन बनेगा यहां से। अब देखिए ये जो चारों के चारों लेटर दिए गए हैं आपको, ये क्या है, इन सभी में कॉमन है, इन सभी में क्या है, कॉमन है, तो डायरेक्ट यहां से आया। अब जिसमें कॉमन नहीं थे तो उसका भी आपको पता है, और जिसमें ये चारों के चारों, हो सकता है कोई ऐसा भी आ जाए कि इन चारों में से कोई भी एक भी कॉमन न हो, तो उसका भी आपको लॉजिक बता दिया जाएगा कि कैसे करना है। फोर सिक्स एट थ्री बिल्कुल सही है। नेक्स्ट देखिएगा, इसने कहा यदि इसको, ये नंबर आपको दिया गया है, संख्याओं को आरोही क्रम में पुनः व्यवस्थित किया जाए तो कितने ऐसे नंबर होंगे जिनका स्थान अपरिवर्तित रहेगा। तो कितने ऐसे नंबर है जिनका स्थान अपरिवर्तित रहेगा। तो सबसे पहले आपको ये सेम नंबर यहाँ पे लिख लेना है। तो आपने लिखा three five one four six two nine eight seven. अब देखिए आरोही क्रम आपसे पूछा गया है, यानी कि बढ़ता हुआ क्रम, इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपसे ये लगवाए गए हैं कि इनको एक बार आप इंक्रीजिंग ऑर्डर में लगाइए और तब बताइए कौन कितने ऐसे अंक होंगे जिनका स्थान अपरिवर्तित रहेगा। यानी कि अब जितना, अब किसी नंबर, कोई नंबर ऐसा होगा जो अब भी उसी पर होगा और इनको आरोही क्रम में लगाने के बाद भी उसी पर रहेगा। तो देखिए सबसे पहले क्या आ जाएगा, इसमें एक आ जाएगा, उसके बाद दो, फिर तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ आ जाएंगे। तो ये कैसा क्रम है, इसका बढ़ता हुआ क्रम। तो आपने देखा जी यहाँ पे तीन था एक, ये तो नहीं है, यहाँ पे पांच था दो, ये भी नहीं है, एक था तीन। तो आपने देखा जो ये चार है ये पहले भी कहाँ था, चौथे नंबर पर था और अब भी कहाँ है, इसी पोजीशन पर, सेम पोजीशन पर है। तो उसके बाद आपने देखा जी ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं, तो और क्या है आठ। तो ऐसे कितने नंबर आए, तो यहां से आप आंसर क्या करोगे, ऑप्शन सी को, कि ऐसे दो नंबर है जो अपना स्थान अपरिवर्तित रखेंगे, यानी कि उनका स्थान क्या रहेगा, अपरिवर्तित। जी डी ऑप्शन आपने पहले क्वेश्चन का दिया था, चलो कोई बात नहीं, आपका सही था फिर तो ठीक है, पहले का दिया होगा तो पहले का ठीक है। अब यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा, सी, कि दो ऐसे नंबर होंगे चार और आठ जो अपना स्थान अपरिवर्तित रखेंगे। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, उसने कहा पी क्यू आर एस और टी अलग अलग लंबाइयां है, पी क्यू आर एस और टी की अलग अलग लंबाइयां है। तो देखिए इसके लिए मैं आपको एक बेसिक सा बिल्कुल देसी सा कंसेप्ट बता देता हूं कि कैसे इसको करेंगे। आपने लिखा पी क्यू आर एस और टी, आपसे ये बोला गया कि पांच व्यक्ति है, अलग अलग इनकी लंबाइयां है। उसने कहा आर टी से लंबा है, आर टी से लंबा है, तो आपने लिखा जी अगर आर की लंबाई यहां तक है तो टी की लंबाई यहां तक होगी। क्यों? इसको चलो थोड़ा सा और यहां तक ले ले। क्यों? क्योंकि उसने कहा जी आर की लंबाई टी से ज्यादा है, आर टी से लंबा है, तो इसका मतलब आर यहां तक इतना लंबा है तो टी यहां तक होगा। बात समझ पाए? परंतु पी से छोटा है, परंतु पी से क्या है? छोटा है। कौन? आर। तो पी क्या है? पी इससे भी बड़ा होगा। तो इसको मैं थोड़ा सा और यहां तक ले लेता हूं। अब देखिए उसने क्या कहा था, उसने कहा था कि आर टी से बड़ा है, तो आर मैंने यहां तक लिया, टी यहां तक है। उसने कहा परंतु पी से छोटा है, तो इसका मतलब पी क्या है? आर से भी बड़ा है। इसके बाद उसने क्या बोला, एस क्यू से लंबा है, एस क्यू से लंबा है परंतु टी से छोटा है। तो देखिए एस क्या है, क्यू से तो लंबा परंतु टी से छोटा, टी यहां तक है तो एस यहां तक आ जाएगा, और क्यू से क्या है बड़ा, तो इसका मतलब क्यू यहां तक आपका रहेगा। तो अब आपसे पूछा क्या गया, आपसे पूछा गया इनमें से कौन सबसे लंबा है। तो बताइए, देखते ही आप बता सकते हो कि इनमें सबसे लंबा कौन है। इनमें सबसे लंबा पी है। तो आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, कि इनमें सबसे लंबा पी है। बात समझ पाए? नेक्स्ट, अगर आपसे पूछा जाता है कि इनमें सबसे छोटा कौन है, तो आप किसे कहोगे जी सबसे छोटा है क्यू। अगर आपसे पूछा जाता है कि इनमें बीच के नंबर का कौन है, यानी कि दो से छोटा और दो से बड़ा, तो आपने कहा जी बीच के नंबर का टी है, क्योंकि टी से छोटा एक तो एस है और एक क्यू है, और टी से बड़ा आर है और उससे बड़ा पी है। तो अगर आपसे पूछा जाता है कि इनमें बीच का कौन है, तो आप किसे आंसर करोगे, टी है। अब इसके बाद एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आर, आर कितनों से छोटा है, आर कितनों से छोटा है, तो आपने कहा जी आर तो केवल पी से छोटा है। अब दूसरा क्या है कि एस कितनों से बड़ा है, तो आपने कहा जी एस तो केवल क्यू से बड़ा है। अब आपसे कहा एक और क्वेश्चन कि एस कितनों से छोटा है, तो आपने कहा एक दो तीन, तो एस तीन से छोटा है। तो यहां से देखिए अगर आप इससे करोगे तो कोई भी आंसर आप निकाल सकते हो बड़े आराम से, बड़ा आसान सा ये कंसेप्ट आपका रहेगा। क्या आप बात समझ पाए जी? बिल्कुल, अनुज कुमार का आंसर सही है, पी, उन्होंने बिल्कुल सही जवाब दिया। नेक्स्ट देखिएगा, कहा ये श्रृंखला एक आपको दे दी गई है, इस श्रृंखला को पूर्ण कीजिए। अब देखिए आपको इसमें भी डाउट रहता होगा कि इसको कैसे करेंगे, लेकिन मैं हर क्लास में आपको एक इस टाइप का क्वेश्चन कराता हूं और आज भी लेके आया हूं और मैं इसका बिल्कुल आपको शॉर्टकट भी बताऊंगा कि इसको कैसे करेंगे। सबसे पहले आप इसको लिख लो, B C D space B space D A B C space A space C D A. तो आपने ये लिखा। सबसे पहले आपने जैसे ये लिखा, इसके बाद आपको करना क्या है कि जितने भी ये लेटर और स्पेस दिए गए होंगे एक बार आप इन सभी को काउंट करो। तो जैसे ही आपने इसको काउंट किया, ये कितने बने, ये बने टोटल सोलह। अब देखिए सोलह के फैक्टर हम क्या कर सकते हैं, सोलह के फैक्टर कर सकते हैं टू इंटू एट, या फिर दूसरा हम कर सकते हैं four into four. Two into eight या फिर हम दूसरा कर सकते हैं फोर इंटू फोर। अब देखिए आपको एक लेटर दिखाई दिया होगा बी, एक लेटर सी, एक डी और एक ए। तो कितने लेटर आपको दिखाई दिए, चार लेटर दिखाई दिए, और फैक्टर भी क्या बने, चार इंटू चार या फिर टू इंटू एट। तो इसका मतलब चार लेटर जब आपको दिखाई दिए तो ये तो नहीं बनेगा, तो क्या बनेगा, ये आपकी पोजीशन रहेगी, यानी कि चार चार के चार पेयर बनेंगे। तो आपने पहला लिखा एक दो तीन चार, यहाँ पे कट लगाया, दूसरा एक दो तीन चार ये लगाया, दो तीन चार ये लगाया और बाद वाले चार, यानी कि आपने चार चार के यहाँ से चार पेयर बनाए। चार चार के कितने पेयर बनाए, चार। अब देखिए स्टार्टिंग में क्या है, बी, यहाँ पे क्या है, बी, यहाँ पे भी क्या है, बी, और यहाँ पे स्पेस है, तो आप अपनी तरफ से बी लगा दो कि जब तीन में बी है तो मैंने यहाँ पे भी लगा दिया बी। तो लास्ट में एक सिचुएशन कंप्लीट हुई, क्या, बी सी डी ए। उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या है, बी सी डी। अब देखिए यहाँ पे बी सी डी ए, यहाँ पे क्या है, स्पेस, तो आपने ए लगाया, तो ये भी क्या हुई, कंप्लीट, कि बी सी डी ए बनी। फिर यहाँ पे बी स्पेस डी ए, तो इसका मतलब यहाँ पे सी आ जाएगा आपका, तो ये भी कंप्लीट बनी बी सी डी ए। और यहाँ पे बी सी स्पेस ए, तो इसका मतलब यहाँ पे डी आया होगा, क्योंकि इन चारों लेटर के अलावा कोई और लेटर इसमें नहीं दिया गया। तो कंसेप्ट कितना आसान सा क्वेश्चन आपका बना कि B C D A, B C D A, B C D A, B C D A, ये आपका चार चार के चार पेयर बने। अब आपको इसमें से आंसर निकालना है। सबसे पहले क्या आया, ए, उसके बाद सी, उसके बाद डी, उसके बाद B, A C D B, A C D B. जैसे ही आपने देखा ए सी डी बी को, तो आपको ऑप्शन ए में दिखाई दिया ए सी डी बी। क्या आप बात समझ पाए?
तो इस क्वेश्चन में आपको ये टाइप यूज करनी थी। अब हो सकता था मान लो अगर यहाँ पे जैसे 16 के पेयर थे, चार इंटू चार के पेयर में मान लो आंसर नहीं आता, तो आंसर फिर दूसरा कैसे आता, या तो दो के आठ पेयर बनते या फिर आठ के दो पेयर बनते। बात समझ पाए? अगर मान लो कभी कोई सीरीज ऐसी आ जाए जिसमें चार चार के चार पेयर नहीं बन पाए, उससे आंसर नहीं आया, तो फिर दूसरा हम कैसे कर सकते हैं? दूसरा हम कर सकते हैं दो दो के आठ पेयर या फिर आठ आठ के दो पेयर। बात समझ पाए? तो यहां से आपको अब कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए। नेक्स्ट देखिएगा, इसने कहा सी ओ आर डी को डी ओ एस ई लिखा जाए तो जी ओ एल डी को होम लिखा जाए तो एस ओ एन एस को क्या लिखा जाएगा? तो बताइए क्या लिखा जाएगा? तो मैंने लिखा सी ओ आर डी का कोड क्या है, डी ओ एस ई। नेक्स्ट क्या है, G O L D H O M E. और आपसे पूछा है एस ओ एन एस का कोड क्या होगा। तो अब देखिए सी से डी प्लस वन, ओ से O as it is, R से एस क्या है प्लस वन, और डी से ई फिर से क्या है प्लस वन। अब देखिए यहां से क्या है कि सी ओ आर डी, इसमें से तीन तो आपको कॉन्सोनेंट दिए गए, एक वोवल दिया गया। वोवल क्या है ओ। कौन कौन से वोवल होंगे, पांच, ए ई आई ओ यू। अब इसमें से कौन सा दिया गया आपको, ओ दिया गया। तो जहां पे ओ आया वहां पे सेम रहा आपका, बाकी जहां पे कॉन्सोनेंट आए वहां पे क्या है आपका प्लस वन प्लस वन की कंडीशन है। जी से क्या आया, जी से एच आया, ओ क्या है वोवल है, फिर से क्या रहा सेम रहा। यहां से एल से क्या हुआ एम, डी से फिर से क्या हुआ ई। तो यहां से भी एस से क्या हो जाएगा, एस से टी, ओ सेम रहेगा, एन से क्या होगा एम, और एस से फिर से क्या रहेगा टी। तो T O M T, N से क्या जाएगा आगे ओ आ जाएगा भाई, टी डबल ओ टी। यहां से क्या आंसर होगा, T double O T answer होगा, जो कि आपको मिलेगा ऑप्शन नंबर सी में। अब देखिए ये क्वेश्चन आसान था। अब इसमें आपको दूसरा तरीका क्या दिया सक, क्या दिया जा सकता था। यहाँ पे आपसे अगर पूछ लिया जाता, आपको कंफ्यूजन, कंफ्यूजन कहाँ रहता। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि बताइए एस ओ, आपसे अगर पूछ लिया जाए कि बताइए एस एन ओ एस का कोड क्या होगा, किसका कोड पूछा गया, एस एन ओ एस का कोड क्या होगा। अब यहां वो कंसेप्ट आपका यूज होता वोवल और कॉन्सोनेंट का, कि जहां पे देखिए तीन कॉन्सोनेंट थे तो प्लस वन हुआ, वोवल रहा तो सेम रहा। अब यहां से आपने क्या करना था, आप इसमें क्या लॉजिक लगाते, फिलहाल इससे भी आपका आंसर आ जाता कि पहले वाला प्लस वन, दूसरे वाला जीरो, यानी कि मतलब दूसरे वाला सेम रहा, तीसरे वाला फिर से प्लस वन और चौथे वाला फिर से प्लस वन, तो सेम से आंसर आ गया आपका। लेकिन अगर ये आपसे पूछा जाता तो यहाँ पे क्या करते, तो एस क्या है, कॉन्सोनेंट है, तो इसका मतलब एस से क्या आ जाता, टी, और यहाँ पे क्या है, एन, एन फिर से क्या होता, कॉन्सोनेंट, और यहाँ पे क्या आ जाता, ओ आ जाता, और यहाँ पे क्या है, ओ सेम है, तो यहाँ से भी ये रहता, और एस, एस से अगला क्या हो जाता आपका, टी, तो इससे भी आंसर क्या आ जाता आपका, टी डबल ओ टी। अगर आपसे ये भी पूछा जाए, क्या आप बात समझ पाए? अब उसने केवल आपको डायरेक्ट ही दिया, चाहे आप यहाँ पे कॉन्सोनेंट वोवल का कॉन्सेप्ट अप्लाई करो या फिर एज इट इज रखो तो आपका आंसर सेम रहेगा। लेकिन अगर वो लैंग्वेज चेंज कर देता, एस ओ एन एस की जगह एस एन ओ एस कर देता तो आपको उसमें थोड़ा सा डाउट था। नेक्स्ट देखिए, इसने कहा एक व्यक्ति पहले दिन पंद्रह रुपए कमाता है, अगले दिन पन, ओ सॉरी, पहले दिन पच्चीस रुपए कमाता है, अगले दिन पंद्रह रुपए खर्च कर देता है। क्या कर देता है? अगले दिन खर्च कर देता है। तो देखिए बड़ा अच्छा क्वेश्चन है ये कि एक व्यक्ति पहले दिन पच्चीस रुपए कमाता है तो उसने पहले दिन क्या किए, पच्चीस रुपए कमाए, अगले दिन उसने पंद्रह रुपए खर्च किए, तो इसका मतलब माइनस, तो दो दिन में उसने कितने टोटल कितने रुपए कमाए, तो पच्चीस में से पंद्रह माइनस तो दस, तो आप कह सकते हो कि दो दिन में उसने दस रुपए कमाए। अब उसने आपसे पूछा कि वो एक सौ पाँच रुपए कम, एक सौ पाँच रुपए कमाने में उसे कितने दिन लगे होंगे, कितने दिन में पहली बार उसके हाथ में एक सौ पाँच रुपए आए होंगे। तो आपको पता है कि टोटल आपसे पूछा एक सौ पाँच, और आपको पता है कि एक दिन में वो पच्चीस लेके आता है, तो एक सौ पाँच में से आप पच्चीस को माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका, अस्सी आ जाएगा। अब जो ये अस्सी आया आपका, आपको पता है कि दो दिन में वो दस रुपए कमाता है, दो दिन में कितने रुपए कमाता है, दस रुपए, तो उसको कमाने कितने हैं, अस्सी, तो ये कितने गुना है, आठ गुना, तो इसका भी आठ गुना हो जाएगा, तो कितना, सोलह, तो कितने दिन लगेंगे उसको, सोलह दिन लगेंगे। जब उसने सोलह दिन में अस्सी रुपए कमा लिए तो जब वो सत्रहवें दिन कमाने के लिए जाएगा तो कितने लेके आएगा, पच्चीस, तो अस्सी प्लस पच्चीस यानी कि सोलह प्लस एक, तो कितने दिन लगेंगे उसको, सत्रह दिन लगेंगे। कितने रुपए कमाने के लिए, एक सौ पाँच रुपए कमाने के लिए, क्योंकि जब वो कंप्लीट एक सौ पाँच रुपए कमा लेगा, केवल वहीं तक की बात हुई, उससे आगे की बात नहीं हुई, चाहे वो उससे आगे एक सौ पाँच पूरे अगले दिन खर्च कर दे, लेकिन आपसे पूछा क्या गया कि वो एक सौ पाँच रुपए कब कमाएगा, कितने दिन लग जाएंगे उसको एक सौ पाँच रुपए कमाने के लिए, तो आपने कहा जी उसको सत्रह दिन लग जाएंगे। बात समझ पाए? नेक्स्ट देखिए, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, ऑप्शन नंबर डी यहां से आंसर रहेगा सत्रह। नेक्स्ट चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसने कहा यदि आर का अर्थ माइनस ये भी एक क्वेश्चन इस टाइप का भी आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि आर का अर्थ माइनस, ए का अर्थ प्लस, बी का अर्थ, बी का अर्थ। तो देखिए यहाँ पे क्या होगा, बी का अर्थ यहाँ पे आपको कर लेना है डिवाइड, क्योंकि यहाँ पे वो साइन छूट जाता है इस टाइप, इस टाइप की टाइपिंग करने में। तो उसने कहा 25, तो आपने लिखा 25 स्पेस 36 स्पेस 2 स्पेस 4 और स्पेस 11। अब देखिए उसने क्या कहा, उसने कहा कि यदि आर का अर्थ माइनस है तो देखिए आर कहाँ पे है, आर इन दोनों के बीच में है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस। ए का अर्थ प्लस है, ए कहाँ है इन दोनों के बीच में, तो क्या आ जाएगा जी प्लस। बी का अर्थ क्या है डिवाइड, तो यहाँ पे आपको क्या कर लेना है, एक बार फिर से मैं बता देता हूँ कि यहाँ पे आपको डिवाइड का यूज करना है कि बी का अर्थ क्या है, डिवाइड है। तो अब देखिए बी का अर्थ क्या है, डिवाइड, तो बी कहाँ पे था, बी था आपका 2 और 4 के बीच में, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका डिवाइड आ जाएगा। फिर उसने क्या कहा, सी का अर्थ मल्टीप्लाई हो, तो सी कहाँ इन दोनों के बीच में, और यहाँ पे क्या है मल्टीप्लाई, तो आंसर क्या होगा। अब देखिए 36 इंटू टू डिवाइड 4, तो आपने इससे कैंसिल किया 2, 2 से इसको कैंसिल किया 18, तो यहाँ से क्या आया 25 प्लस 18 माइनस 11। तो देखिए 8 और 5 13, 13 में से 1 माइनस किया कितने बचे 12, 2 और 1 3, 3 यहाँ से कितने आ जाएंगे आपका 32 आंसर होगा। ठीक है, कितना आंसर आ जाएगा आपका 32 आंसर होगा। क्या आप बात समझ पाए? नहीं तो आप ऐसे डायरेक्ट कर सकते हो, 8 और 5 13, 2 और 1 3, तो कितना आ जाएगा 33, सॉरी 43 आ जाएगा। 43 में से आप 11 को माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा 32 आ जाएगा। तो यहाँ से आपका आंसर क्या होगा 32 आंसर होगा। चलते हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया, इसने कहा एक कतार में 37 बच्चे दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके खड़े हुए हैं। कहाँ? दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके खड़े हुए हैं। कहाँ पे खड़े हुए हैं? दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके। कितने? 37 बच्चे। टोटल स्टूडेंट कितने या टोटल बच्चे कितने? 37। ठीक है जी। उसने कहा दक्षिण की ओर मुंह करके खड़े हुए हैं, आर टी के दाहिने 8वें स्थान पर है, जो डी के बाएं 14वें स्थान पर है। अब समझना बात को, उसने क्या कहा, आर टी के दाहिने। अब मान लो मैं मान लेता हूं कि डायरेक्शन हमारी होती तो ये है एन ई एस डब्ल्यू, कि जब मैं साउथ की तरफ दक्षिण की तरफ वे मुंह करेंगे तो उनका फेस नीचे की तरफ रहेगा, और जब फेस नीचे की तरफ रहेगा तो ये कौन सी साइड होगी, बाएं साइड, और ये कौन सी साइड होगी, दाएं साइड। लेकिन मैं मान लेता हूं कि मैंने साउथ ऊपर की तरफ बोल दिया, ठीक है, कि साउथ ऊपर की तरफ बोल दिया कि मैं तो ऊपर की तरफ साउथ मानता हूं इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। तो जब ऊपर की तरफ साउथ मानता हूं तो यहां पे क्या रहेगा, जब मेरा फेस ऐसे रहेगा तो ये क्या होगी, ये राइट साइड होगी और ये लेफ्ट साइड होगी, यानी कि ये बाएं साइड और ये दाएं साइड। अब उसने क्या कहा, उसने कहा एक कतार में 35 बच्चे दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके खड़े हुए हैं। आर टी के दाहिने स्थान, दाहिने आठवें स्थान पर है। जो आर है वो टी के दाहिने आठवें स्थान पर है। टी ये रहा, टी का दाहिना स्थान कितना, कौन है, आर, ये रहा कितने, आठवां। तो इसका मतलब देखिएगा, यहां से समझिएगा बात को, जब आठवां स्थान टी से इसका है तो बीच में कितने रहे होंगे जी, सात रहे होंगे, और आठवां कौन होगा, ये होगा। बात समझे। फिर उसने क्या कहा कि आर टी के दाहिने आठवें स्थान पर है जो डी के बाएं चौदहवें स्थान पर है। जो कौन, टी, किसके बारे में बात हुई, टी के बारे में, जो डी से डी के बाएं चौदहवें स्थान पर है, तो डी के बाएं चौदहवें स्थान पर कौन है जी, टी। तो इसका मतलब जब ये चौदहवां स्थान होगा तो इसका मतलब इन दोनों के बीच में कितने स्टूडेंट होंगे, कितने छात्र होंगे, तेरह होंगे, तभी तो इसका स्थान डी से चौदह आएगा। बात समझ पाए। अब आपसे पूछा क्या गया, आपसे पूछा गया तो उस पंक्ति में डी और आर के बीच कितने बच्चे हैं, उस पंक्ति में डी और आर के बीच कितने बच्चे हैं। तो अब देखिए यहां से यहां तक इसके बीच में कितने, तेरह, यहां से यहां तक इसके बीच में कितने, सात, तेरह में से सात गए, कितने बचे, छह बचे। सॉरी, तेरह में से आपने सात को माइनस किया तो कितने बचे, छह बचे। अब देखिए जो ये छह आए ये क्या आए, ये आए आपके डी से आर तक, डी से आर की रैंक छह, लेकिन उसने पूछा है कि डी और आर के बीच कितने बच्चे होंगे। जब आपको पता है कि डी से आर की रैंक छह है, छठी है, तो इन दोनों के बीच में बच्चे कितने रहे होंगे, पांच बच्चे रहे होंगे। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा यहां से, ऑप्शन बी आपका सही होगा कि उन दोनों के बीच में पांच बच्चे रहे होंगे। क्या बात समझ पाए? क्योंकि स्टार्टिंग में एक बार फिर से देखिए, उसने कहा था कि आर टी के दाहिने आठवें स्थान पर है, आर जो है टी के दाहिने आठवें स्थान पर है। अब मैंने ऊपर साउथ रखा है, अगर मैं नॉर्थ को रखता तब होता लेफ्ट इधर राइट इधर, लेकिन मैंने ऊपर मान लिया साउथ को इस बार, तब भी क्या है लेफ्ट राइट, ताकि मुझे लेफ्ट राइट में कोई टेंशन ना हो, कोई दिक्कत ना हो। तो जब उसने कहा कि जो आर है वो टी से दाहिने आठवें स्थान पर है, यानी कि टी से आठवां स्थान कौन है, आर, तो आर से पहले कितने स्टूडेंट रहे होंगे जी, सात। ऐसे उसने बोला डी से लेफ्ट कितने, टी रहा होगा चौदहवें स्थान पर, यानी कि इन दोनों के बीच में तेरह, तेरह स्थान रहे होंगे। यहां से यहां तक तेरह और यहां से यहां तक सात, तो यहां से यहां तक कितने रहे होंगे जी, छह। बात समझ पाए, सात और छह तेरह और एक चौदह।
उसने पूछा आर और डी के बीच में, जब आपने कहा डी से आर की रैंक क्या है, छठी रैंक है, तो इन दोनों के बीच में कम से कम पांच स्टूडेंट रहे होंगे। ऑप्शन बी आपका यहां से सही आया। नेक्स्ट देखिएगा, इसने कहा यदि महीने का दसवां दिन शनिवार हो तो उसी महीने का सत्ताईसवां दिन कौन सा होगा? तो उसी महीने का सत्ताईसवां दिन कौन सा होगा? तो बड़ा आसान सा है, क्या करेंगे हम, एक्स्ट्रा दिन से निकाल लेंगे। एक्स्ट्रा दिन कैसे? उसने कहा दसवां दिन क्या है, शनिवार है, सैटरडे दिया गया है आपको, और आपसे पूछा है कि सत्ताईसवां दिन क्या होगा। तो देखिए इन दोनों का डिफरेंस कितना, इन दोनों का डिफरेंस होगा जी सत्रह। सत्रह को आपने सात से डिवाइड किया तो सात दूनी चौदह, आपने कहा जी दो तो बने इसमें सप्ताह, प्लस तीन आए इसमें एक्स्ट्रा दिन। अब आपको पता है कि एक सप्ताह के बाद जब भी अगला दिन होगा वो क्या होगा, सेम डे होगा। यानी कि सप्ताह की कितने की भी बात की जाए उसके बाद की अगर बात है, मैं कहूं एक सप्ताह के बाद जो दिन होगा वो जो एक तारीख को रहा होगा, एक सप्ताह बाद अगले दिन सेम रहा होगा, दो सप्ताह बाद, तीन सप्ताह बाद, कितने भी सप्ताह आपको बोल दिए जाए वो क्या रहेगा, सेम रहेगा। तो यहां से कंसेप्ट क्या है, एक्स्ट्रा दिन का। तो क्या करना है, शनिवार में आपको तीन दिन एक्स्ट्रा कर देने हैं। तो शनिवार में तीन दिन आप एक्स्ट्रा करोगे तो क्या आंसर आ जाएगा, रविवार, सोमवार, मंगलवार। तो यहां से क्या आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, मंगलवार। बात समझ पाए, क्या आ जाएगा, मंगलवार आ जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा, इसने कहा यदि सभी पक्षी, यदि पक्षी उड़ सकते हैं, इसने कहा यदि पक्षी उड़ सकते हैं। अब देखिए इस टाइप का क्वेश्चन आया आपके सामने कि पक्षी, इसको मैं थोड़ा सा नीचे लिख देता हूं, पक्षी उड़ सकते हैं, इसको क्या बोला गया, इसको बोला गया वन टू थ्री। नेक्स्ट उसने कहा मछलियां तैर सकती है, मछलियां तैर सकती है, तो यहां पे भी आप है लगा लो कि मछलियां तैर सकती है, इसको क्या बोला, टू फोर फाइव। फिर इसने कहा मक्खी कीट है, क्या है, मक्खी कीट है, इसको क्या बोला, इसको बोला गया है वन सिक्स सेवन, मक्खी कीट है। फिर उसने कहा मछलियां नहीं उड़ती, एक और बोल दिया कि मछलियां नहीं उड़ती, अब देखिए ये एक नया टाइप आपको मिला होगा, लेकिन ये क्या है, इसमें केवल ये लैंग्वेज चेंज की गई है, बाकी आपका सेम है। कोडिंग डिकोडिंग के लास्ट टाइप आपको जो कराई जाती है उसका क्वेश्चन है, इसको कहा गया है 518। अब आपसे पूछा क्या गया, आपसे पूछा गया है कि पक्षी नहीं तैरते, इसका कोड क्या होगा। पक्षी नहीं तैरते, इसका कोड क्या होगा। तो नॉर्मल सी बात है, आप निकाल सकते हो बड़े आसान से तरीके से। तो देखिए पहला निकालना क्या है, पक्षी। तो आपने देखा जी पक्षी ये रहा, इसके अलावा इन चारों में से पक्षी इन तीनों में किसी और में नहीं है। दूसरे में क्या है, मछली तैर सकती है, मक्खी कीट है और मछलियां नहीं उड़ती। तो इसका मतलब जो पक्षी का कोड होगा वो इन तीनों में से कोई एक रहा होगा, और इन तीनों में से कौन सा एक जो इनमें कॉमन नहीं है। तो आपने देखा जी दो क्या है, कॉमन है, एक भी क्या है, कॉमन है, तीन ऐसा नंबर है जो कॉमन नहीं है। तो इसका मतलब पक्षी का कोड क्या आया जी, तीन आया। दूसरा आपसे पूछा नहीं का कोड क्या है, तो आपने देखा जी नहीं ये रहा, इसके अलावा नहीं कहीं और नहीं है। तो आपने देखा जी नहीं का कोड इन तीनों में से कोई एक होगा। तो पांच आपने देखा, पांच क्या है, कॉमन है, एक भी कॉमन है, तो इसका मतलब आठ कॉमन नहीं है। तो नहीं का कोड क्या आया, एट आया। उसके बाद आपको निकालना है तैरते, तैरने का कोड। तो ये रहा आपका तैर, कि मछलियां तैर सकती है, तो इसका कोड 245 में से कोई एक होगा, कौन सा, जो किसी और में कॉमन नहीं है। तो दो भी कॉमन है, पांच भी कॉमन है, तो बचा कौन, चार। तो कोड क्या आया, तीन सौ चौरासी। तो यहां से आपका कोड बन जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पक्षी नहीं तैरते का कोड क्या होगा, तीन सौ चौरासी होगा। क्या आप बात समझ पाए? पक्षी नहीं तैरते, इसका कोड क्या होगा, ये तीन सौ चौरासी होगा। नेक्स्ट देखिएगा जी, आज के लिए आपके ये इतने ही क्वेश्चन थे। तो एक बार जल्दी से कमेंट करके बताइएगा कैसी रही है आज की क्लास जो आपकी स्पेशल थी STENOGRAPHER के लिए। नेक्स्ट बाकी हमारे हर एक एग्जाम के लिए हमारी हर सब्जेक्ट की क्लास आपको इस चैनल पर मिल रही है, आप ध्यान से पढ़ते रहिए, देखते रहिए। तो मिलेंगे हम आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। एक और नए कंसेप्ट के साथ मिलेंगे आपसे, तो बने रहिए आप my career YouTube channel पे। जिसने भी चैनल को लाइक, वीडियो को लाइक नहीं किया वो एक बार लाइक कर दे, शेयर कर दे, और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि यहाँ आपको कराए जाएंगे क्वेश्चन ऐसे एग्जाम जैसे। मिलेंगे हम आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।